अय्यूब अध्याय एक से बयालीस। अध्याय एक। अय्यूब की प्रथम परीक्षा। एक उस देश में अय्यूब नामक एक पुरुष था, वह खरा और सीधा था और परमेश्वर का भय मानता और बुराई से दूर रहता था। दो उसके सात बेटे और तीन बेटियाँ उत्पन्न हुई। तीन उसके सात हजार भेड़ बकरियाँ, तीन हजार ऊँट, पाँच सौ जोड़ी बैल और पाँच सौ गधेयाँ और बहुत से दास दासियाँ थीं, वरन उसके पास इतनी संपत्ति थी कि पूर्वी देशों के लोगों में वह सबसे बड़ा था। चार उसके बेटे बारी बारी से एक दूसरे के घर में खाने पीने को जाया करते थे और अपनी तीनों बहनों को अपने संग खाने पीने के लिए बुलवा भेजते थे। पाँच जब जब भोज के दिन पूरे हो जाते, तब तब अय्यूब उन्हें बुलवाकर पवित्र करता और बड़े भोर को उठकर उनकी गिनती के अनुसार होमबलि चढ़ाता था, क्योंकि अय्यूब सोचता था, कदाचित मेरे लड़कों ने पाप करके परमेश्वर को छोड़ दिया हो। इसी रीति अय्यूब सदैव किया करता था। छह एक दिन यहोवा परमेश्वर के पुत्र उसके सामने उपस्थित हुए और उनके बीच शैतान भी आया। सात यहोवा ने शैतान से पूछा, तू कहाँ से आता है? शैतान ने यहोवा को उत्तर दिया, पृथ्वी पर इधर उधर घूमते फिरते और डोलते डालते आया हूँ। आठ यहोवा ने शैतान से पूछा, क्या तूने मेरे दास अय्यूब पर ध्यान दिया है? क्योंकि उसके तुल्य खरा और सीधा और मेरा भय मानने वाला और बुराई से दूर रहने वाला मनुष्य और कोई नहीं है। नौ शैतान ने यहोवा को उत्तर दिया, क्या अय्यूब परमेश्वर का भय बिना लाभ के मानता है? दस क्या तूने उसकी और उसके घर की और जो कुछ उसका है उसके चारों ओर बाड़ा नहीं बांधा? तूने तो उसके काम पर आशीष दी है और उसकी संपत्ति देश भर में फैल गई है। ग्यारह परंतु अब अपना हाथ बढ़ाकर जो कुछ उसका है उसे छू, तब वह तेरे मुंह पर तेरी निंदा करेगा। बारह यहोवा ने शैतान से कहा, सुन, जो कुछ उसका है वह सब तेरे हाथ में है, केवल उसके शरीर पर हाथ न लगाना। तब शैतान यहोवा के सामने से चला गया। अय्यूब के बच्चों और संपत्ति का नाश। तेरह एक दिन अय्यूब के बेटे बेटियां बड़े भाई के घर में खा रहे और दाखमधु पी रहे थे। चौदह तब एक दूत अय्यूब के पास आकर कहने लगा, हम तो बैलों से हल जोत रहे थे और गधियां उनके पास चर रही थीं। पंद्रह की शबा के लोग धावा करके उनको ले गए और तलवार से तेरे सेवकों को मार डाला, और मैं ही अकेला बचकर तुझे समाचार देने को आया हूँ। सोलह वह अभी यह कह ही रहा था कि दूसरा भी आकर कहने लगा, परमेश्वर की आग आकाश से गिरी और उससे भेड़ बकरियां और सेवक जलकर भस्म हो गए, और मैं ही अकेला बचकर तुझे समाचार देने को आया हूँ। सत्रह वह अभी यह कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा, कसदी लोग तीन दल बांधकर ऊंटों पर धावा करके उन्हें ले गए और तलवार से तेरे सेवकों को मार डाला, और मैं ही अकेला बचकर तुझे समाचार देने को आया हूँ।
अठारह वह अभी यह कह ही रहा था कि एक और भी आकर कहने लगा, तेरे बेटे बेटियां बड़े भाई के घर में खाते और दाख मधु पीते थे। उन्नीस की जंगल की ओर से बड़ी प्रचंड वायु चली और घर के चारों कोनों को ऐसा झोंका मारा कि वह जवानों पर गिर पड़ा और वे मर गए, और मैं ही अकेला बचकर तुझे समाचार देने को आया हूँ। बीस तब अय्यूब उठा और बागा फाड़ सिर मुंडराकर भूमि पर गिरा और दंडवत करके कहा, इक्कीस मैं अपनी माँ के पेट से नंगा निकला और वहीं नंगा लौट जाऊंगा। यहोवा ने दिया और यहोवा ही ने लिया, यहोवा का नाम धन्य है। बाईस इन सब बातों में भी अय्यूब ने न तो पाप किया और न परमेश्वर पर मूर्खता से दोष लगाया। अध्याय दो। अय्यूब की द्वितीय परीक्षा। एक फिर एक और दिन यहोवा परमेश्वर के पुत्र उसके सामने उपस्थित हुए और उनके बीच शैतान भी उसके सामने उपस्थित हुआ। दो यहोवा ने शैतान से पूछा, तू कहाँ से आता है? शैतान ने यहोवा को उत्तर दिया, इधर उधर घूमते फिरते और डोलते डालते आया हूँ। तीन यहोवा ने शैतान से पूछा, क्या तूने मेरे दास अय्यूब पर ध्यान दिया है कि पृथ्वी पर उसके तुल्य खरा और सीधा और मेरा भय मानने वाला और बुराई से दूर रहने वाला मनुष्य और कोई नहीं है? यद्यपि तूने मुझे बिना कारण उसका सत्यानाश करने को उभारा, तो भी वह अब तक अपनी खराई पर बना है। चार शैतान ने यहोवा को उत्तर दिया, खाल के बदले खाल, परंतु प्राण के बदले मनुष्य अपना सब कुछ दे देता है। पांच इसलिए केवल अपना हाथ बढ़ाकर उसकी हड्डियां और मांस छू, तब वह तेरे मुंह पर तेरी निंदा करेगा। छह यहोवा ने शैतान से कहा, सुन, वह तेरे हाथ में है, केवल उसका प्राण छोड़ देना। सात तब शैतान यहोवा के सामने से निकला और अय्यूब को पांव के तलवे से ले सिर की चोटी तक बड़े बड़े फोड़ों से पीड़ित किया। आठ तब अय्यूब खुजलाने के लिए एक ठीकरा लेकर राख पर बैठ गया। नौ तब उसकी स्त्री उससे कहने लगी, क्या तू अब भी अपनी खराई पर बना है? परमेश्वर की निंदा कर और चाहे मर जाए तो मर जा। दस उसने उससे कहा, तू एक मूढ़ स्त्री की सी बातें करती है, क्या हम जो परमेश्वर के हाथ से सुख लेते हैं, दुख न लें? इन सब बातों में भी अय्यूब ने अपने मुंह से कोई पाप नहीं किया। अय्यूब के मित्रों का आगमन। ग्यारह जब तेमानी एलीपज और शूही बिल्दद और नामाती सोपर अय्यूब के इन तीन मित्रों ने इस सब विपत्ति का समाचार पाया जो उस पर पड़ी थी, तब वे आपस में यह ठानकर कि हम अय्यूब के पास जाकर उसके संग विलाप करेंगे और उसको शांति देंगे, अपने अपने यहाँ से उसके पास चले। बारह जब उन्होंने दूर से आंख उठाकर अय्यूब को देखा और उसे न पहचान सके, तब चिल्लाकर रो पड़े और अपना अपना बागा फाड़ा और आकाश की ओर धूल उड़ाकर अपने अपने सिर पर डाली। तेरह तब वे सात दिन और सात रात उसके संग भूमि पर बैठे रहे, परंतु उसका दुख बहुत ही बड़ा जानकर किसी ने उससे एक भी बात न कही। अध्याय तीन। अय्यूब का अपने जन्म दिवस को धिक्कारना।
एक इसके बाद अय्यूब मुँह खोलकर अपने जन्म दिवस को धिक्कारने दो और कहने लगा, तीन, वह दिन जल जाए जिसमें मैं उत्पन्न हुआ, और वह रात भी जिसमें कहा गया, बेटे का गर्भ रहा। चार, वह दिन अंधियारा हो जाए। ऊपर से ईश्वर उसकी सुधि न ले और न उसमें प्रकाश हो। पाँच, अंधकार और मृत्यु की छाया उस पर रहे। बादल उस पर छाए रहें और दिन को अंधेरा कर देने वाली चीजें उसे डराएँ। छह, घोर अंधकार उस रात को पकड़े, वर्ष के दिनों के बीच वह आनंद न करने पाए और न महीनों में उसकी गिनती की जाए। सात, सुनो, वह रात बांझ हो जाए, उसमें गाने का शब्द न सुन पड़े। आठ, जो लोग किसी दिन को धिक्कारते हैं और लिब्यातान को छेड़ने में निपुण हैं, उसे धिक्कारें। नौ, उसकी संध्या के तारे प्रकाश न दें, वह उजियाले की बाट जोहे पर वह उसे न मिले, वह भोर की पलकों को भी देखने न पाए। दस, क्योंकि उसने मेरी माता की कोख को बंद न किया और कष्ट को मेरी दृष्टि से न छिपाया। ग्यारह, मैं गर्भ ही में क्यों न मर गया? पेट से निकलते ही मेरा प्राण क्यों न छूटा? बारह, मैं घुटनों पर क्यों लिया गया? मैं छातियों को क्यों पीने पाया? तेरह, ऐसा न होता तो मैं चुपचाप पड़ा रहता, मैं सोता रहता और विश्राम करता। चौदह, और मैं पृथ्वी के उन राजाओं और मंत्रियों के साथ होता जिन्होंने अपने लिए सुनसान स्थान बनवा लिए। पंद्रह, या मैं उन राजकुमारों के साथ होता जिनके पास सोना था, जिन्होंने अपने घरों को चांदी से भर लिया था। सोलह, या मैं असमय गिरे हुए गर्भ के समान हुआ होता, या ऐसे बच्चों के समान होता जिन्होंने उजियाले को कभी देखा ही न हो। सत्रह, उस दशा में दुष्ट लोग फिर दुख नहीं देते और थके मांदे विश्राम पाते हैं। अठारह, उसमें बंदी एक संग सुख से रहते हैं और परिश्रम कराने वाले का शब्द नहीं सुनते। उन्नीस, उसमें छोटे बड़े सब रहते हैं और दास अपने स्वामी से स्वतंत्र रहता है। बीस, दुखियों को उजियाला और उदास मन वालों को जीवन क्यों दिया जाता है? इक्कीसवें मृत्यु की बाट जोहते हैं पर वह आती नहीं, और गड़े हुए धन से अधिक उसकी खोज करते हैं। बाईसवें कब्र को पहुंचकर आनंदित और अत्यंत मगन होते हैं। तेईस, उजियाला उस पुरुष को क्यों मिलता है जिसका मार्ग छिपा है, जिसके चारों ओर ईश्वर ने घेरा बाँध दिया है? चौबीस, मुझे रोटी खाने के बदले लंबी लंबी साँसें आती हैं और मेरा विलाप धारा के समान बहता रहता है। पच्चीस, क्योंकि जिस डरावनी बात से मैं डरता हूँ वही मुझ पर आ पड़ती है, और जिस बात से मैं भय खाता हूँ वही मुझ पर आ जाती है। छब्बीस, मुझे न तो चैन, न शांति, न विश्राम मिलता है, परंतु दुख ही दुख आता है। अध्याय चार। प्रथम संवाद एलीपज का तर्क। एक तब तेमानी एलीपज ने कहा, दो, यदि कोई तुझसे कुछ कहने लगे तो क्या तुझे बुरा लगेगा? परंतु बोले बिना कौन रह सकता है? तीन, सुन, तूने बहुतों को शिक्षा दी है और निर्बल लोगों को बलवंत किया है। चार, गिरते हुओं को तूने अपनी बातों से संभाल लिया और लड़खड़ाते हुए लोगों को तूने बलवंत किया।
पाँच परंतु अब विपत्ति तो तुझी पर आ पड़ी, और तू निराश हुआ जाता है, उसने तुझे छुआ और तू घबरा उठा। छह क्या परमेश्वर का भय ही तेरा आसरा नहीं, और क्या तेरा चालचलन जो खरा है तेरी आशा नहीं। सात क्या तुझे मालूम है कि कोई निर्दोष भी कभी नष्ट हुआ है, या कहीं सज्जन भी काट डाले गए। आठ मेरे देखने में तो जो पाप को जोतते और दुख बोते हैं, वही उसको काटते हैं। नौ वे परमेश्वर की श्वास से नष्ट होते और उसके क्रोध के झोंके से भस्म होते हैं। दस सिंह का गर्जना और हिंसक सिंह का दहाड़ना बंद हो जाता है और जवान सिंहों के दांत तोड़े जाते हैं। ग्यारह शिकार न पाकर बलवान सिंह भी मर जाता है और सिंहनी के बच्चे तितर बितर हो जाते हैं। बारह एक बात चुपके से मेरे पास पहुंचाई गई और उसकी कुछ भनक मेरे कान में पड़ी। तेरह रात के स्वप्नों की चिंताओं के बीच जब मनुष्य गहरी निद्रा में रहते हैं। चौदह मुझे ऐसी थरथराहट और कंपी लगी कि मेरी सब हड्डियां तक हिल उठीं। पंद्रह तब एक आत्मा मेरे सामने से होकर चली और मेरी देह के रोए खड़े हो गए। सोलह वह चुपचाप ठहर गई और मैं उसकी आकृति को पहचान न सका, परंतु मेरी आंखों के सामने कोई रूप था। पहले सन्नाटा छाया रहा, फिर मुझे एक शब्द सुनाई पड़ा। सत्रह क्या नाशवान मनुष्य परमेश्वर से अधिक धर्मी हो सकता है? क्या मनुष्य अपने सृजनहार से अधिक पवित्र हो सकता है? अठारह देख, वह अपने सेवकों पर भरोसा नहीं रखता और अपने स्वर्गदूतों को भी दोषी ठहराता है। उन्नीस फिर जो मिट्टी के घरों में रहते हैं और जिनकी नींव मिट्टी में डाली गई है और जो पतंगे के समान पिस जाते हैं, उनकी क्या गणना। बीस वे भोर से सांझ तक नष्ट किए जाते हैं, वे सदा के लिए मिट जाते हैं और कोई उनका विचार भी नहीं करता। इक्कीस यदि उनके डेरे की डोरी उनके अंदर ही अंदर कट जाती, तो क्या वे बिना बुद्धि के ही मर न जाते। अध्याय पाँच। एक पुकार कर देख, क्या कोई है जो तुझे उत्तर देगा, और पवित्रों में से तू किसकी ओर फिरेगा। दो क्योंकि मूढ़ तो खेद करते करते नष्ट हो जाता है और भोला जलते जलते मर मिटता है। तीन मैंने मूढ़ को जड़ पकड़ते देखा है, परंतु अचानक मैंने उसके वासस्थान को धिक्कारा। चार उसके बच्चे सुरक्षा से दूर हैं और वे फाटक में पीसे जाते हैं और कोई नहीं है जो उन्हें छुड़ाए। पांच उसके खेत की उपज भूखे लोग खा लेते हैं, वरन कटीली बाढ़ में से भी निकाल लेते हैं, और प्यासा उनके धन के लिए फंदा लगाता है। छह क्योंकि विपत्ति धूल से उत्पन्न नहीं होती और न कष्ट भूमि में से उगता है। सात परंतु जैसे चिंगारियां ऊपर ही ऊपर को उड़ जाती हैं, वैसे ही मनुष्य कष्ट भोगने के लिए उत्पन्न हुआ है। आठ परंतु मैं तो परमेश्वर ही को खोजता रहूंगा और अपना मुकदमा परमेश्वर पर छोड़ दूंगा। नौ वह तो ऐसे बड़े काम करता है जिनकी थाह नहीं लगती, और इतने आश्चर्यकर्म करता है जो गिने नहीं जाते।
दस वही पृथ्वी के ऊपर वर्षा करता और खेतों पर जल बरसाता है। ग्यारह इसी रीति वह नम्र लोगों को ऊँचे स्थान पर बिठाता है और शोक का पहरावा पहने हुए लोग ऊँचे पर पहुंचकर बचते हैं। बारह वह धूर्त लोगों की कल्पनाएँ व्यर्थ कर देता है और उनके हाथों से कुछ भी बन नहीं पड़ता। तेरह वह बुद्धिमानों को उनकी धूर्तता ही में फंसाता है और कुटिल लोगों की युक्ति दूर की जाती है। चौदह उन पर दिन को अंधेरा छा जाता है और दिन दोपहरी में वे रात के समान टटोलते फिरते हैं। पंद्रह परंतु वह दरिद्रों को उनके वचनरूपी तलवार से और बलवानों के हाथ से बचाता है। सोलह इसलिए कंगालों को आशा होती है और कुटिल मनुष्यों का मुँह बंद हो जाता है। सत्रह देख, क्या ही धन्य है वह मनुष्य जिसको परमेश्वर ताड़ना देता है, इसलिए तू सर्वशक्तिमान की ताड़ना को तुच्छ मत जान। अठारह क्योंकि वही घायल करता और वही पट्टी भी बांधता है, वही मारता है और वही अपने हाथों से चंगा भी करता है। उन्नीस वह तुझे छह विपत्तियों से छुड़ाएगा, वरन सात से भी तेरी कुछ हानि न होने पाएगी। बीस अकाल में वह तुझे मृत्यु से और युद्ध में तलवार की धार से बचा लेगा। इक्कीस तू वचनरूपी कोड़े से बचा रहेगा और जब विनाश आए, तब भी तुझे भय न होगा। बाईस तू विनाश और अकाल के दिनों में हंसमुख रहेगा और तुझे बनेले जंतुओं से डर न लगेगा। तेईस वरन मैदान के पत्थर भी तुझसे वाचा बांधे रहेंगे और वनपशु तुझसे मेल रखेंगे। चौबीस तुझे निश्चय होगा कि तेरा डेरा कुशल से है और जब तू अपने निवास में देखे तब कोई वस्तु खोई न होगी। पच्चीस तुझे यह भी निश्चय होगा कि मेरे बहुत वंश होंगे और मेरी संतान पृथ्वी की घास के तुल्य बहुत होगी। छब्बीस जैसे पुलियों का ढेर समय पर खलिहान में रखा जाता है, वैसे ही तू पूरी आयु का होकर कब्र को पहुंचेगा। सत्ताईस देख, हमने खोज खोज कर ऐसा ही पाया है, इसे तू सुन और अपने लाभ के लिए ध्यान में रख। अध्याय छः। अय्यूब का एलीपज को उत्तर। एक फिर अय्यूब ने कहा, दो, भला होता कि मेरा खेत तौला जाता और मेरी सारी विपत्ति तुला में रखी जाती। तीन क्योंकि वह समुद्र की बालू से भी भारी ठहरती, इसी कारण मेरी बातें उतावली से हुई हैं। चार क्योंकि सर्वशक्तिमान के तीर मेरे अंदर चुभे हैं और उनका विष मेरी आत्मा में पैठ गया है, परमेश्वर की भयंकर बात मेरे विरुद्ध पांति बांधे हैं। पांच जब बनेले गदहे को घास मिलती, तब क्या वह रेंकता है और बैल चारा पाकर क्या डकारता है। छह जो फीका है वह क्या बिना नमक खाया जाता है, क्या अंडे की सफ़ेदी में भी कुछ स्वाद होता है। सात जिन वस्तुओं को मैं छूना भी नहीं चाहता वही मानो मेरे लिए घिनौना आहार ठहरी हैं। आठ भला होता कि मुझे मुंह मांगा वर मिलता और जिस बात की मैं आशा करता हूँ वह परमेश्वर मुझे दे देता। नौ कि परमेश्वर प्रसन्न होकर मुझे कुचल डालता और हाथ बढ़ाकर मुझे काट डालता।
दस यही मेरी शांति का कारण होता, वरन भारी पीड़ा में भी मैं इस कारण से उछल पड़ता, क्योंकि मैंने उस पवित्र के वचनों का कभी इनकार नहीं किया। ग्यारह मुझमें बल ही क्या है कि मैं आशा रखूं? मेरा अंत ही क्या होगा कि मैं धीरज धरूं? बारह क्या मेरी दृढ़ता पत्थरों की सी है? क्या मेरा शरीर पीतल का है? तेरह क्या मैं निराधार नहीं हूँ? क्या काम करने की शक्ति मुझसे दूर नहीं हो गई? चौदह जो पड़ोसी पर कृपा नहीं करता वह सर्वशक्तिमान का भय मानना छोड़ देता है। पंद्रह मेरे भाई नाले के समान विश्वासघाती हो गए हैं, वरन उन नालों के समान जिनकी धार सूख जाती है। सोलह और वे बर्फ के कारण काले से हो जाते हैं और उनमें हिम छिपा रहता है। सत्रह परंतु जब गर्मी होने लगती तब उनकी धाराएं लोप हो जाती हैं, और जब कड़ी धूप पड़ती है तब वे अपनी जगह से उड़ जाते हैं। अठारह वे घूमते घूमते सूख जाती और सुनसान स्थान में बहकर नष्ट होती हैं। उन्नीस तेमा के बंजारे देखते रहे और शबा के काफिले वालों ने उनका रास्ता देखा। बीस वे लज्जित हुए क्योंकि उन्होंने भरोसा रखा था और वहां पहुंचकर उनके मुंह सूख गए। इक्कीस उसी प्रकार अब तुम भी कुछ न रहे, मेरी विपत्ति देखकर तुम डर गए हो। बाईस क्या मैंने तुमसे कहा था, मुझे कुछ दो, या अपनी संपत्ति में से मेरे लिए घूस दो। तेईस या मुझे सताने वाले के हाथ से बचाओ, या उपद्रव करने वालों के वश से छुड़ा लो। चौबीस मुझे शिक्षा दो और मैं चुप रहूंगा, और मुझे समझाओ कि मैंने किस बात में चूक की है। पच्चीस सच्चाई के वचनों में कितना प्रभाव होता है, परंतु तुम्हारे विवाद से क्या लाभ होता है। छब्बीस क्या तुम बातें पकड़ने की कल्पना करते हो? निराश जन की बातें तो वायु की सी हैं। सत्ताईस तुम अनाथों पर चिट्ठी डालते और अपने मित्र को बेचकर लाभ उठाने वाले हो। अट्ठाईस इसलिए अब कृपा करके मुझे देखो, निश्चय मैं तुम्हारे सामने कदापि झूठ न बोलूंगा। उनतीस फिर कुछ अन्याय न होने पाए, फिर इस मुकद्दमे में मेरा धर्म ज्यों का त्यों बना है, मैं सत्य पर हूँ। तीस क्या मेरे वचनों में कुछ कुटिलता है? क्या मैं दुष्टता नहीं पहचान सकता? अध्याय सात। एक क्या मनुष्य को पृथ्वी पर कठिन सेवा करनी नहीं पड़ती? क्या उसके दिन मजदूर के से नहीं होते? दो जैसा कोई दास छाया की अभिलाषा करे या मजदूर अपनी मजदूरी की आशा रखे, तीन वैसा ही मैं अनर्थ के महीनों का स्वामी बनाया गया हूँ, और मेरे लिए क्लेश से भरी रातें ठहराई गई हैं। चार जब मैं लेट जाता तब कहता हूँ, मैं कब उठूंगा? पर रात लंबी होती जाती है और पौ फटने तक छटपटाते छटपटाते उगता जाता हूँ। पाँच मेरी देह कीड़ों और मिट्टी से ढकी हुई है, मेरा चमड़ा सिमट जाता और फिर गल जाता है।
छह मेरे दिन जुलाहे की धरती से अधिक फुर्ती से चलने वाले हैं और निराशा में बीते जाते हैं। सात याद कर कि मेरा जीवन वायु ही है और मैं अपनी आँखों से कल्याण फिर न देखूँगा। आठ जो मुझे अब देखता है उसे मैं फिर दिखाई न दूँगा, तेरी आँखें मेरी ओर होंगी परंतु मैं न मिलूँगा। नौ जैसे बादल छटकर लोप हो जाता है, वैसे ही अधोलोक में उतरने वाला फिर वहाँ से नहीं लौट सकता। दस वह अपने घर को फिर लौट न आएगा और न अपने स्थान में फिर मिलेगा। ग्यारह इसलिए मैं अपना मुँह बंद न रखूँगा, अपने मन का खेद खोलकर कहूँगा और अपने जीव की कड़ुहट के कारण कुड़कुड़ाता रहूँगा। बारह क्या मैं समुद्र हूँ या मगरमच्छ हूँ कि तू मुझ पर पहरा बैठाता है। तेरह जब जब मैं सोचता हूँ कि मुझे खाट पर शांति मिलेगी और बिछौने पर मेरा खेद कुछ हल्का होगा। चौदह तब तब तू मुझे स्वप्नों से घबरा देता और दर्शनों से भयभीत कर देता है। पंद्रह यहाँ तक कि मेरा प्राण फांसी को और जीवन से मृत्यु को अधिक चाहता है। सोलह मुझे अपने जीवन से घृणा आती है, मैं सर्वदा जीवित रहना नहीं चाहता। मेरा जीवनकाल सांस सा है, इसलिए मुझे छोड़ दे। सत्रह मनुष्य क्या है कि तू उसे महत्व दे और अपना मन उस पर लगाए। अठारह और प्रति भोर को उसकी सुधि ले और प्रतिक्षण उसे जांचता रहे। उन्नीस तू कब तक मेरी ओर आँख लगाए रहेगा और इतनी देर के लिए भी मुझे न छोड़ेगा कि मैं अपना थूक निगल लूँ। बीस हे मनुष्यों पर नजर रखने वाले, मैंने पाप तो किया होगा, पर मैंने तेरा क्या बिगाड़ा? तूने क्यों मुझको अपना निशाना बना लिया है, यहाँ तक कि मैं अपने ऊपर आप ही बोझ बना हूँ। इक्कीस तू क्यों मेरा अपराध क्षमा नहीं करता और मेरा अधर्म क्यों दूर नहीं करता? अब तो मैं मिट्टी में सो जाऊँगा और तू मुझे यत्न से ढूंढेगा पर मेरा पता नहीं मिलेगा। अध्याय आठ। बिल्दद का तर्क। एक तब शूही बिल्दद ने कहा, दो तू कब तक ऐसी ऐसी बातें करता रहेगा और तेरे मुँह की बातें कब तक प्रचंड वायु सी रहेंगी? तीन क्या परमेश्वर अन्याय करता है और क्या सर्वशक्तिमान धर्म को उल्टा करता है? चार यदि तेरे बच्चों ने उसके विरुद्ध पाप किया है तो उसने उनको उनके अपराध का फल भुगताया है। पाँच तो भी यदि तू आप परमेश्वर को यत्न से ढूंढता और सर्वशक्तिमान से गिड़गिड़ाकर विनती करता। छह और यदि तू निर्मल और धर्मी रहता तो निश्चय वह तेरे लिए जागता और तेरी धार्मिकता का निवास फिर ज्यों का त्यों कर देता। सात चाहे तेरा भाग पहले छोटा ही रहा हो, परंतु अंत में तेरी बहुत बढ़ती होती। आठ पिछली पीढ़ी के लोगों से तो पूछ और जो कुछ उनके पुरखाओं ने जांच पड़ताल की है उस पर ध्यान दे। नौ क्योंकि हम तो कल ही के हैं और कुछ नहीं जानते और पृथ्वी पर हमारे दिन छाया के समान बीतते जाते हैं।
दस क्या वे लोग तुझसे शिक्षा की बातें न कहेंगे? क्या वे अपने मन से बात न निकालेंगे? ग्यारह क्या कछार की घास पानी बिना बढ़ सकती है? क्या सरकंडा जल बिना बढ़ता है? बारह चाहे वह हरी हो और काटी भी न गई हो, तो भी वह और सब भांति की घास से पहले ही सूख जाती है। तेरह परमेश्वर के सब बिसराने वालों की गति ऐसी ही होती है और भक्तिहीन की आशा टूट जाती है। चौदह उसकी आशा का मूल कट जाता है और जिसका वह भरोसा करता है वह मकड़ी का जाला ठहरता है। पंद्रह चाहे वह अपने घर पर भरोसा रखे परंतु वह न ठहरेगा, वह उसे दृढ़ता से थामेगा परंतु वह स्थिर न रहेगा। सोलह वह धूप पाकर हरा भरा हो जाता है और उसकी डालियां बगीचे में चारों ओर फैलती हैं। सत्रह उसकी जड़ कंकरों के ढेर में लिपटी हुई रहती है और वह पत्थर के स्थान को देख लेता है। अठारह परंतु जब वह अपने स्थान पर से नष्ट किया जाए, तब वह स्थान उससे यह कहकर मुंह मोड़ लेगा, मैंने तुझे कभी देखा ही नहीं। उन्नीस देख, उसकी आनंद भरी चाल यही है, फिर उसी मिट्टी में से दूसरे उगेंगे। बीस देख, परमेश्वर न तो खरे मनुष्य को निकम्मा जानकर छोड़ देता है और न बुराई करने वालों को संभालता है। इक्कीस वह तो तुझे हंसमुख करेगा और तुझसे जय जयकार कराएगा। बाईस तेरे बैरी लज्जा का वस्त्र पहनेंगे और दुष्टों का डेरा कहीं रहने न पाएगा। अध्याय नौ। अय्यूब का बिलदद को उत्तर। एक तब अय्यूब ने कहा, दो मैं निश्चय जानता हूँ कि बात ऐसी ही है, परंतु मनुष्य परमेश्वर की दृष्टि में कैसे धर्मी ठहर सकता है। तीन चाहे वह उससे मुकदमा लड़ना भी चाहे तो भी मनुष्य हजार बातों में से एक का भी उत्तर न दे सकेगा। चार वह बुद्धिमान और अति सामर्थी है, उसके विरोध में हट करके कौन कभी प्रबल हुआ है। पांच वह तो पर्वतों को अचानक हटा देता है और उन्हें पता भी नहीं लगता, वह क्रोध में आकर उन्हें उलट पुलट कर देता है। छह वह पृथ्वी को हिलाकर उसके स्थान से अलग करता है और उसके खंभे कांपने लगते हैं। सात उसकी आज्ञा बिना सूर्य उदय होता ही नहीं और वह तारों पर मुहर लगाता है। आठ वह आकाशमंडल को अकेला ही फैलाता है और समुद्र की ऊंची ऊंची लहरों पर चलता है। नौ वह सप्तर्षि, मृगशिरा और कचपचिया और दक्षिण के नक्षत्रों का बनाने वाला है। दस वह तो ऐसे बड़े कर्म करता है जिनकी थाह नहीं लगती और इतने आश्चर्य कर्म करता है जो गिने नहीं जा सकते। ग्यारह देखो, वह मेरे सामने से होकर तो चलता है परंतु मुझको नहीं दिखाई पड़ता, और आगे को बढ़ जाता है परंतु मुझे सूझ ही नहीं पड़ता है। बारह देखो, जब वह छीनने लगे तब उसको कौन रोकेगा? कौन उससे कह सकता है कि तू यह क्या करता है? तेरह परमेश्वर अपना क्रोध ठंडा नहीं करता, अभिमानी के सहायकों को उसके पांव तले झुकना पड़ता है। चौदह फिर मैं क्या हूँ जो उसे उत्तर दूं और बातें छांट छांट कर उससे विवाद करूं।
पंद्रह चाहे मैं निर्दोष भी होता तो भी उसको उत्तर न दे सकता, मैं अपने मुद्दई से गिड़गिड़ाकर ही विनती कर सकता हूँ। सोलह चाहे मेरे पुकारने से वह उत्तर भी देता तो भी मैं इस बात की प्रतीति न करता कि वह मेरी बात सुनता है। सत्रह वह आंधी चलाकर मुझे तोड़ डालता है और बिना कारण मेरे चोट पर चोट लगाता है। अठारह वह मुझे सांस भी लेने नहीं देता है और मुझे कड़वाहट से भरता है। उन्नीस जो सामर्थ्य की चर्चा हो तो देखो, वह बलवान है, और यदि न्याय की चर्चा हो तो वह कहेगा मुझसे कौन मुकदमा लड़ेगा। बीस चाहे मैं निर्दोष ही क्यों न हूँ, परंतु अपने ही मुंह से दोषी ठहरूंगा, खरा होने पर भी वह मुझे कुटिल ठहराएगा। इक्कीस मैं खरा तो हूँ, परंतु अपना भेद नहीं जानता, अपने जीवन से मुझे घृणा आती है। बाईस बात तो एक ही है, इससे मैं यह कहता हूँ कि परमेश्वर खरे और दुष्ट दोनों का नाश करता है। तेईस जब लोग विपत्ति से अचानक मरने लगते हैं तब वह निर्दोष लोगों के जांचे जाने पर हंसता है। चौबीस देश दुष्टों के हाथ में दिया गया है, वह उसके न्यायियों की आंखों को बंद कर देता है, इसका करने वाला वही न हो तो कौन है। पच्चीस मेरे दिन हरकारे से भी अधिक वेग से चले जाते हैं, वे भागे जाते हैं और उनको कल्याण कुछ भी दिखाई नहीं देता। छब्बीसवें तेजी से सरकंडों की नावों के समान चले जाते हैं, या एर पर झपकते हुए उकाब के समान। सत्ताईस जो मैं कहूँ, मैं विलाप करना भूल जाऊंगा और उदासी छोड़कर अपना मन प्रफुल्लित कर लूंगा। अट्ठाईस तो मैं अपने सब दुखों से डरता हूँ, मैं तो जानता हूँ कि तू मुझे निर्दोष न ठहराएगा। उनतीस मैं तो दोषी ठहरूंगा, फिर व्यर्थ क्यों परिश्रम करूँ। तीस चाहे मैं हिम में स्नान करूँ और अपने हाथ खार से निर्मल करूँ। इकतीस तो भी तू मुझे गड्ढे में डाल ही देगा और मेरे वस्त्र भी मुझसे घृणा करेंगे। बत्तीस क्योंकि वह मेरे तुल्य मनुष्य नहीं है कि मैं उससे वाद विवाद कर सकूं और हम दोनों एक दूसरे से मुकदमा लड़ सकें। तैंतीस हम दोनों के बीच कोई बिचवई नहीं है जो हम दोनों पर अपना हाथ रखे। चौंतीस वह अपना सोंटा मुझ पर से दूर करे और उसकी भय देने वाली बात मुझे न घबराए। पैंतीस तब मैं उससे निडर होकर कुछ कह सकूंगा, क्योंकि मैं अपनी दृष्टि में ऐसा नहीं हूँ। अध्याय दस। एक मेरा प्राण जीवित रहने से उकताता है, मैं स्वतंत्रता पूर्वक कुड़कुड़ाऊंगा और मैं अपने मन की कड़वाहट के मारे बातें करूंगा। दो मैं परमेश्वर से कहूंगा, मुझे दोषी न ठहरा, मुझे बता दे कि तू किस कारण मुझसे मुकदमा लड़ता है। तीन क्या तुझे अंधेर करना और दुष्टों की युक्ति को सफल करके अपने हाथों के बनाए हुए को निकम्मा जानना भला लगता है।
चार क्या तेरी आँखें देहधारियों की सी हैं, और क्या तेरा देखना मनुष्य का सा है? पाँच क्या तेरे दिन मनुष्य के दिन के समान हैं, या तेरे वर्ष पुरुष के समयों के तुल्य हैं? छह कि तू मेरा अधर्म ढूंढता और मेरा पाप पूछता है। सात तुझे तो मालूम ही है कि मैं दुष्ट नहीं हूँ, और तेरे हाथ से कोई छुड़ाने वाला नहीं। आठ तूने अपने हाथों से मुझे ठीक रचा है और जोड़कर बनाया है, तो अभी मुझे नष्ट किए डालता है। नौ स्मरण कर कि तूने मुझको गूंधी हुई मिट्टी के समान बनाया, क्या तू मुझे फिर धूल में मिलाएगा? दस क्या तूने मुझे दूध के समान उंडेलकर और दही के समान जमा कर नहीं बनाया? ग्यारह फिर तूने मुझ पर चमड़ा और मांस चढ़ाया और हड्डियाँ और नसें गूंथ कर मुझे बनाया है। बारह तूने मुझे जीवन दिया और मुझ पर करुणा की है, और तेरी चौकसी से मेरे प्राण की रक्षा हुई है। तेरह तो भी तूने ऐसी बातों को अपने मन में छिपा रखा, मैं जान गया कि तूने ऐसा ही करने की ठान ली थी। चौदह यदि मैं पाप करूँ तो तू उसका लेखा लेगा और अधर्म करने पर मुझे निर्दोष न ठहराएगा। पंद्रह यदि मैं दुष्टता करूँ तो मुझ पर हाय। यदि मैं धर्मी बनूं तो भी मैं सिर न उठाऊँगा, क्योंकि मैं अपमान से भरा हुआ हूँ और अपने दुख पर ध्यान रखता हूँ। सोलह और चाहे सिर उठाऊं तो भी तू सिंह के समान मेरा अयर करता है और फिर मेरे विरुद्ध आश्चर्यकर्म करता है। सत्रह तू मेरे सामने अपने नए नए साक्षी ले आता है और मुझ पर अपना क्रोध बढ़ाता है और मुझ पर सेना पर सेना चढ़ाई करती है। अठारह तूने मुझे गर्भ से क्यों निकाला? नहीं तो मैं वहीं प्राण छोड़ता और कोई मुझे देखने भी न पाता। उन्नीस मेरा होना न होने के समान होता और पेट ही से कब्र को पहुंचाया जाता। बीस क्या मेरे दिन थोड़े नहीं? मुझे छोड़ दे और मेरी ओर से मुंह फेर ले कि मेरा मन थोड़ा शांत हो जाए। इक्कीस इससे पहले कि मैं वहां जाऊं जहां से फिर न लौटूंगा, अर्थात अंधियारे और घोर अंधकार के देश में, जहां अंधकार ही अंधकार है। बाईस और मृत्यु के अंधकार का देश जिसमें सब कुछ गड़बड़ है और जहां प्रकाश भी ऐसा है जैसा अंधकार। अध्याय ग्यारह। सोपर का तर्क। एक तब नामाती सोपर ने कहा, दो बहुत सी बातें जो कही गई हैं, क्या उनका उत्तर देना न चाहिए? क्या बकवादी मनुष्य धर्मी ठहराया जाए? तीन क्या तेरे बड़े बोल के कारण लोग चुप रहें, और जब तू ठट्ठा करता है तो क्या कोई तुझे लज्जित न करे? चार तू तो यह कहता है, मेरा सिद्धांत शुद्ध है और मैं परमेश्वर की दृष्टि में पवित्र हूँ। पांच परंतु भला हो कि परमेश्वर स्वयं बातें करे और तेरे विरुद्ध मुंह खोले। छह और तुझ पर बुद्धि की गुप्त बातें प्रकट करे कि उनका मर्म तेरी बुद्धि से बढ़कर है। इसलिए जान ले कि परमेश्वर तेरे अधर्म में से बहुत कुछ भूल जाता है।
सात, क्या तू परमेश्वर का गूढ़ भेद पा सकता है? क्या तू सर्वशक्तिमान का मर्म पूरी रीति से जांच सकता है? आठ, वह आकाश सा ऊंचा है, तू क्या कर सकता है? वह अधोलोक से गहरा है, तू क्या समझ सकता है? नौ, उसकी माप पृथ्वी से भी लंबी है और समुद्र से चौड़ी है। दस, यदि परमेश्वर बीच से गुजरे, बंदी बना ले और अदालत में बुलाए, तो कौन उसको रोक सकता है? ग्यारह, क्योंकि वह पाखंडी मनुष्यों का भेद जानता है और अनर्थ काम को देखकर क्या वह उस पर ध्यान न देगा। बारह, परंतु मनुष्य छूछा और निर्बुद्धि होता है, क्योंकि मनुष्य जन्म ही से जंगली गदहे के बच्चे के समान होता है। तेरह, यदि तू अपना मन शुद्ध करे और ईश्वर की ओर अपने हाथ फैलाए। चौदह, और जो कोई अनर्थ काम तुझसे होता हो उसे दूर करे और अपने डेरों में कोई कुटिलता न रहने दे। पंद्रह, तब तो तू निश्चय अपना मुंह निष्कलंक दिखा सकेगा और तू स्थिर होकर कभी न डरेगा। सोलह, तब तू अपना दुख भूल जाएगा, तू उसे उस पानी के समान स्मरण करेगा जो बह गया हो। सत्रह, और तेरा जीवन दोपहर से भी अधिक प्रकाशमान होगा, और चाहे अंधेरा भी हो तो भी वह भोर सा हो जाएगा। अठारह, तुझे आशा होगी, इस कारण तू निर्भय रहेगा और अपने चारों ओर देख देखकर तू निर्भय विश्राम कर सकेगा। उन्नीस, जब तू लेटेगा तब कोई तुझे डराएगा नहीं और बहुतेरे तुझे प्रसन्न करने का यत्न करेंगे। बीस, परंतु दुष्ट लोगों की आंखें धुंधली पड़ जाएंगी और उन्हें कोई शरणस्थान न मिलेगा और उनकी आशा यही होगी कि प्राण निकल जाए। अध्याय बारह। अय्यूब का सोपर को उत्तर। एक, तब अय्यूब ने कहा, दो, नी संदेह मनुष्य तो तुम ही हो और जब तुम मरोगे तब बुद्धि भी जाती रहेगी। तीन, परंतु तुम्हारे समान मुझ में भी समझ है, मैं तुम लोगों से कुछ कम नहीं हूँ। कौन ऐसा है जो ऐसी बातें न जानता हो? चार, मैं परमेश्वर से प्रार्थना करता था और वह मेरी सुन लिया करता था, परंतु अब मेरे मित्र मुझ पर हंसते हैं। जो धर्मी और खरा मनुष्य है वह हंसी का कारण हो गया है। पाँच, दुखी लोग तो सुखियों की समझ में तुच्छ जाने जाते हैं और जिनके पांव फिसलते हैं उनका अपमान अवश्य ही होता है। छह, डाकुओं के डेरे कुशल क्षेम से रहते हैं और जो परमेश्वर को क्रोध दिलाते हैं वे बहुत ही निडर रहते हैं, अर्थात उनका ईश्वर उनकी मुट्ठी में रहता है। सात, पशुओं से तो पूछ और वे तुझे सिखाएंगे, और आकाश के पक्षियों से और वे तुझे बताएंगे। आठ, पृथ्वी पर ध्यान दे, तब उससे तुझे शिक्षा मिलेगी और समुद्र की मछलियां भी तुझसे वर्णन करेगी। नौ, कौन इन बातों को नहीं जानता कि यहोवा ही ने अपने हाथ से इस संसार को बनाया है। दस, उसके हाथ में एक एक जीवधारी का प्राण और एक एक देहधारी मनुष्य की आत्मा भी रहती है। ग्यारह, जैसे जीभ से भोजन चखा जाता है, क्या वैसे ही कान से वचन नहीं परखे जाते?
बारह बूढ़ों में बुद्धि पाई जाती है और लंबी आयु वालों में समझ होती है। तेरह परमेश्वर में पूरी बुद्धि और पराक्रम पाए जाते हैं, युक्ति और समझ उसी में है। चौदह देखो, जिसको वह ढा दे, वह फिर बनाया नहीं जाता, जिस मनुष्य को वह बंद करे, वह फिर खोला नहीं जाता। पंद्रह देखो, जब वह वर्षा को रोक रखता है तो जल सूख जाता है, फिर जब वह जल छोड़ देता है, तब पृथ्वी उलट जाती है। सोलह उसमें सामर्थ्य और खरी बुद्धि पाई जाती है, धोखा देने वाला और धोखा खाने वाला दोनों उसी के हैं। सत्रह वह मंत्रियों को लूटकर बधुआई में ले जाता और न्यायियों को मूर्ख बना देता है। अठारह वह राजाओं का अधिकार तोड़ देता है और उनकी कमर को बंधन से जकड़ता है। उन्नीस वह याजकों को लूटकर बधुआई में ले जाता और सामर्थियों को उलट देता है। बीस वह विश्वासयोग्य पुरुषों से बोलने की शक्ति और पुरनियों से विवेक की शक्ति हर लेता है। इक्कीस वह हाकिमों को अपमान से लादता और बलवानों के हाथ ढीले कर देता है। बाईस वह अंधियारे की गहरी बातें प्रकट करता और मृत्यु की छाया को भी प्रकाश में ले आता है। तेईस वह जातियों को बढ़ाता और उनको नष्ट करता है, वह उनको फैलाता और बंधुआई में ले जाता है। चौबीस वह पृथ्वी के मुख्य लोगों की बुद्धि उड़ा देता और उनको निर्जन स्थानों में, जहां रास्ता नहीं है, भटकाता है। पच्चीसवें बिन उजियाले के अंधेरे में टटोलते फिरते हैं और वह उन्हें ऐसा बना देता है कि वे मतवाले के समान डगमगाते हुए चलते हैं। अध्याय तेरह। एक सुनो, मैं यह सब कुछ अपनी आंख से देख चुका और अपने कान से सुन चुका और समझ भी चुका हूँ। दो जो कुछ तुम जानते हो वह मैं भी जानता हूँ, मैं तुम लोगों से कुछ कम नहीं हूँ। तीन मैं तो सर्वशक्तिमान से बातें करूँगा और मेरी अभिलाषा परमेश्वर से वाद विवाद करने की है। चार परंतु तुम लोग झूठी बात के गढ़ने वाले हो, तुम सब के सब निकम्मे वैद्य हो। पांच भला होता कि तुम बिल्कुल चुप रहते और इससे तुम बुद्धिमान ठहरते। छह मेरा विवाद सुनो और मेरी बहस की बातों पर कान लगाओ। सात क्या तुम परमेश्वर के निमित्त टेढ़ी बातें कहोगे और उसके पक्ष में कपट से बोलोगे? आठ क्या तुम उसका पक्षपात करोगे और परमेश्वर के लिए मुकदमा लड़ोगे? नौ क्या यह भला होगा कि वह तुमको जांचे? क्या जैसा कोई मनुष्य को धोखा दे, वैसा ही तुम क्या उसको भी धोखा दे सकते हो? दस यदि तुम छिपकर पक्षपात करो तो वह निश्चय तुमको डांटेगा। ग्यारह क्या तुम उसके महात्म्य से भय न खाओगे? क्या उसका डर तुम्हारे मन में न समाएगा? बारह तुम्हारे स्मरणयोग्य नीतिवचन राख के समान है, तुम्हारे गढ़ मिट्टी ही के ठहरे हैं। तेरह मुझसे बात करना छोड़ो कि मैं भी कुछ कहने पाऊँ, फिर मुझ पर जो चाहे वह आ पड़े। चौदह मैं क्यों अपना मांस अपने दांतों से चबाऊं और क्यों अपना प्राण हथेली पर रखूं? पंद्रह वह मुझे घात करेगा, मुझे कुछ आशा नहीं, तो भी मैं अपनी चाल चलन का पक्ष लूंगा।
सोलह यह भी मेरे बचाव का कारण होगा कि भक्तिहीन जन उसके सामने नहीं जा सकता। सत्रह चित लगाकर मेरी बात सुनो और मेरी विनती तुम्हारे कान में पड़े। अठारह देखो, मैंने अपने मुकद्दमे की पूरी तैयारी की है, मुझे निश्चय है कि मैं निर्दोष ठहरूंगा। उन्नीस कौन है जो मुझसे बहस कर सकेगा? ऐसा कोई पाया जाए तो मैं चुप होकर प्राण छोड़ूंगा। बीस दो ही काम मुझसे न कर, तब मैं तुझसे नहीं छिपूंगा। इक्कीस अपनी ताड़ना मुझसे दूर कर ले और अपने भय से मुझे भयभीत न कर। बाईस तब तेरे बुलाने पर मैं बोलूँगा, नहीं तो मैं प्रश्न करूँगा और तू मुझे उत्तर दे। तेईस मुझसे कितने अधर्म के काम और पाप हुए हैं, मेरे अपराध और पाप मुझे बता दे। चौबीस तू किस कारण अपना मुंह फेर लेता है और मुझे अपना शत्रु गिनता है? पच्चीस क्या तू उड़ते हुए पत्ते को भी कंपाएगा और सूखे डंठल के पीछे पड़ेगा? छब्बीस तू मेरे लिए कठिन दुखों की आज्ञा देता है और मेरी जवानी के अधर्म का फल मुझे भुगताता है। सत्ताईस तू मेरे पांवों को काठ में ठोंकता और मेरी सारी चाल चलन देखता रहता है, तू मेरे पांवों के चारों ओर सीमा बांधता है। अट्ठाईस मैं सड़ी गली वस्तु के तुल्य हूँ जो नष्ट हो जाती है और कीड़ा खाए कपड़े के तुल्य हूँ। अध्याय चौदह। एक मनुष्य जो स्त्री से उत्पन्न होता है, वह थोड़े दिनों का और दुख से भरा रहता है। दो वह फूल के समान खिलता, फिर तोड़ा जाता है, वह छाया की रीति पर ढल जाता और कहीं ठहरता नहीं। तीन फिर क्या तू ऐसे पर दृष्टि लगाता है? क्या तू मुझे अपने साथ कचहरी में घसीटता है? चार अशुद्ध वस्तु से शुद्ध वस्तु को कौन निकाल सकता है? कोई नहीं। पांच मनुष्य के दिन नियुक्त किए गए हैं और उसके महीनों की गिनती तेरे पास लिखी है, और तूने उसके लिए ऐसी सीमा बांधी है जिसे वह पार नहीं कर सकता। छह इस कारण उससे अपना मुंह फेर ले कि वह आराम करे, जब तक कि वह मजदूर के समान अपना दिन पूरा न कर ले। सात वृक्ष के लिए तो आशा रहती है कि चाहे वह काट डाला भी जाए तो भी फिर पनपेगा और उससे नर्म नर्म डालियां निकलती ही रहेंगी। आठ चाहे उसकी जड़ भूमि में पुरानी भी हो जाए और उसका ठूंठ मिट्टी में सूख भी जाए, नौ तो भी वर्षा की गंध पाकर वह फिर पनपेगा और पौधे के समान उससे शाखाएं फूटेंगी। दस परंतु मनुष्य मर जाता और पड़ा रहता है, जब उसका प्राण छूट गया तब वह कहाँ रहा। ग्यारह जैसे नील नदी का जल घट जाता है और जैसे महानद का जल सूखते सूखते सूख जाता है, बारह वैसे ही मनुष्य लेट जाता और फिर नहीं उठता। जब तक आकाश बना रहेगा तब तक वह न जागेगा और न उसकी नींद टूटेगी। तेरह भला होता कि तू मुझे अधोलोक में छिपा लेता और जब तक तेरा कोप ठंडा न हो जाए तब तक मुझे छिपाए रखता और मेरे लिए समय नियुक्त करके फिर मेरी सुधि लेता। चौदह यदि मनुष्य मर जाए तो क्या वह फिर जीवित होगा? जब तक मेरा छुटकारा न होता तब तक मैं अपनी कठिन सेवा के सारे दिन आशा लगाए रहता। पंद्रह तू मुझे बुलाता और मैं बोलता, तुझे अपने हाथ के बनाए हुए काम की अभिलाषा होती।
सोलह परंतु अब तू मेरे पग पग को गिनता है, क्या तू मेरे पाप की ताक में लगा नहीं रहता। सत्रह मेरे अपराध मुहर बंद थैली में है, और तूने मेरे अधर्म को सी रखा है। अठारह निश्चय पहाड़ भी गिरते गिरते नष्ट हो जाता है, और चट्टान अपने स्थान से हट जाती है। उन्नीस और पत्थर जल से घिस जाते हैं, और भूमि उसकी बाढ़ से काटकर बहाई जाती है, उसी प्रकार तू मनुष्य की आशा को मिटा देता है। बीस तू सदा उस पर प्रबल होता, और वह जाता रहता है, तू उसका चेहरा बिगाड़कर उसे निकाल देता है। इक्कीस उसके पुत्रों की बड़ाई होती है, और यह उसे नहीं सूझता, और उनकी घटी होती है, परंतु वह उनका हाल नहीं जानता। बाईस केवल अपने ही कारण उसकी देह को दुख होता है, और अपने ही कारण उसका प्राण अंदर ही अंदर शोकित रहता है। अध्याय पंद्रह। द्वितीय संवाद एलीपज का आरोप। एक तब तेमानी एलीपज ने कहा, दो, क्या बुद्धिमान को उचित है कि अज्ञानता के साथ उत्तर दे, या अपने अंतःकरण को पूरबी पवन से भरे। तीन क्या वह निष्फल वचनों से या व्यर्थ बातों से वाद विवाद करे। चार वरन तू परमेश्वर का भय मानना छोड़ देता और परमेश्वर पर ध्यान लगाना औरों से छुड़ाता है। पांच तू अपने मुंह से अपना अधर्म प्रकट करता है और धूर्त लोगों के बोलने की रीति पर बोलता है। छह में तो नहीं परंतु तेरा मुंह ही तुझे दोषी ठहराता है और तेरे ही वचन तेरे विरुद्ध साक्षी देते हैं। सात क्या पहला मनुष्य तू ही उत्पन्न हुआ? क्या तेरी उत्पत्ति पहाड़ों से भी पहले हुई? आठ क्या तू परमेश्वर की सभा में बैठा सुनता था? क्या बुद्धि का ठेका तू ही ने ले रखा है? नौ तू ऐसा क्या जानता है जिसे हम नहीं जानते? तुझ में ऐसी कौन सी समझ है जो हम में नहीं? दस हम लोगों में तो पक्के बाल वाले और अति पुराने मनुष्य हैं, जो तेरे पिता से भी बहुत आयु के हैं। ग्यारह परमेश्वर की शांतिदायक बातें और जो वचन तेरे लिए कोमल हैं, क्या वे तेरी दृष्टि में तुच्छ हैं? बारह तेरा मन क्यों तुझे खींच ले जाता है और तू आंख से क्यों सहन करता है? तेरह तू भी अपनी आत्मा परमेश्वर के विरुद्ध करता है और अपने मुंह से व्यर्थ बातें निकलने देता है। चौदह मनुष्य है क्या कि वह निष्कलंक हो, या जो स्त्री से उत्पन्न हुआ वह है क्या कि निर्दोष हो सके। पंद्रह देख, वह अपने पवित्र जनों पर भी विश्वास नहीं करता और स्वर्ग भी उसकी दृष्टि में निर्मल नहीं है। सोलह फिर मनुष्य अधिक घिनौना और भ्रष्ट है, जो कुटिलता को पानी के समान पीता है। सत्रह मैं तुझे समझा दूंगा, इसलिए मेरी सुन ले, जो मैंने देखा है उसी का वर्णन मैं करता हूँ। अठारह वे ही बातें जो बुद्धिमानों ने अपने पुरखाओं से सुनकर बिना छिपाए बताई हैं। उन्नीस केवल उन्हीं को देश दिया गया था और उनके मध्य में कोई विदेशी आता जाता नहीं था। बीस दुष्ट जन जीवन भर पीड़ा से तड़पता है और बलात्कारी के वर्षों की गिनती ठहराई हुई है। इक्कीस उसके कान में डरावना शब्द गूंजता रहता है, कुशल के समय भी नाश करने वाला उस पर आ पड़ता है।
बाईस उसे अंधियारे में से फिर निकलने की कुछ आशा नहीं होती, और तलवार उसकी घात में रहती है। तेईस वह रोटी के लिए मारा मारा फिरता है कि कहाँ मिलेगी। उसे निश्चय रहता है कि अंधकार का दिन मेरे पास ही है। चौबीस संकट और दुर्घटना से उसको डर लगता रहता है, ऐसे राजा के समान जो युद्ध के लिए तैयार हो, वे उस पर प्रबल होते हैं। पच्चीस क्योंकि उसने तो परमेश्वर के विरुद्ध हाथ बढ़ाया है, और सर्वशक्तिमान के विरुद्ध वह ताल ठोंकता है। छब्बीस और सिर उठाकर और अपनी मोटी मोटी ढालें दिखाता हुआ, घमंड से उस पर धावा करता है। सत्ताईस इसलिए कि उसके मुंह पर चिकनाई छा गई है, और उसकी कमर में चर्बी जमी है। अट्ठाईस और वह उजाड़े हुए नगरों में बस गया है, और जो घर रहने योग्य नहीं और खंडहर होने को छोड़े गए हैं, उनमें बस गया है। उनतीस वह धनी न रहेगा और न उसकी संपत्ति बनी रहेगी, और ऐसे लोगों के खेत की उपज भूमि की ओर न झुकने पाएगी। तीस वह अंधियारे से कभी न निकलेगा, और उसकी डालियां आग की लपट से झुलस जाएंगी, और परमेश्वर के मुंह की श्वास से वह उड़ जाएगा। इकतीस वह व्यर्थ बातों का भरोसा करके अपने को धोखा न दे, क्योंकि उसका बदला धोखा ही होगा। बत्तीस यह उसके नियत दिन से पहले पूरा हो जाएगा, उसकी डालियां हरी न रहेंगी। तैंतीस दाख के समान उसके कच्चे फल झड़ जाएंगे, और उसके फूल जैतून के वृक्ष के से गिरेंगे। चौंतीस क्योंकि भक्तिहीन के परिवार से कुछ बनना पड़ेगा, और जो घूस लेते हैं, उनके तंबू आग से जल जाएंगे। पैंतीस उनको उपद्रव का गर्भ रहता, और वे अनर्थ को जन्म देते हैं, और वे अपने अंतःकरण में छल की बातें गढ़ते हैं। अध्याय सोलह। अय्यूब का एलीपज को उत्तर। एक तब अय्यूब ने कहा, दो ऐसी बहुत सी बातें मैं सुन चुका हूँ, तुम सब के सब निकम्मे शांतिदाता हो। तीन क्या व्यर्थ बातों का अंत कभी होगा? तू कौन सी बात से झिड़क कर उत्तर देता है? चार जो तुम्हारी दशा मेरी सी होती, तो मैं भी तुम्हारी सी बातें कर सकता, मैं भी तुम्हारे विरुद्ध बातें जोड़ सकता, और तुम्हारे विरुद्ध सिर हिला सकता। पांच वरन मैं अपने वचनों से तुमको हियाव दिलाता, और बातों से शांति देकर तुम्हारा शोक हटा देता। छह चाहे मैं बोलूं तो भी मेरा शोक न घटेगा, चाहे मैं चुप रहूं तो भी मेरा दुख कुछ कम न होगा। सात परंतु अब उसने मुझे उकता दिया है, उसने मेरे सारे परिवार को उजाड़ डाला है। आठ उसने जो मेरे शरीर को सुखा डाला है, वह मेरे विरुद्ध साक्षी ठहरा है, और मेरा दुबलापन मेरे विरुद्ध खड़ा होकर मेरे सामने साक्षी देता है। नौ उसने क्रोध में आकर मुझको फाड़ा और मेरे पीछे पड़ा है, वह मेरे विरुद्ध दांत पीसता, और मेरा बैरी मुझको आंखें दिखाता है। दस अब लोग मुझ पर मुंह पसारते हैं, और मेरी नामधराई करके मेरे गाल पर थप्पड़ मारते, और मेरे विरुद्ध भीड़ लगाते हैं। ग्यारह परमेश्वर ने मुझे कुटिलों के वश में कर दिया, और दुष्ट लोगों के हाथ में फेंक दिया है।
बारह मैं सुख से रहता था, और उसने मुझे चूर चूर कर डाला, उसने मेरी गर्दन पकड़कर मुझे टुकड़े टुकड़े कर दिया, फिर उसने मुझे अपना निशाना बनाकर खड़ा किया है। तेरह उसके तीर मेरे चारों ओर उड़ रहे हैं, वह निर्दय होकर मेरे गुर्दों को बेधता है, और मेरा पित्त भूमि पर बहाता है। चौदह वह शूर के समान मुझ पर धावा करके मुझे चोट पर चोट पहुंचाकर घायल करता है। पंद्रह मैंने अपनी खाल पर टाट को सी लिया है, और अपना बल मिट्टी में मिला दिया है। सोलह रोते रोते मेरा मुंह सूज गया है, और मेरी आंखों पर घोर अंधकार छा गया है। सत्रह तो भी मुझसे कोई उपद्रव नहीं हुआ है, और मेरी प्रार्थना पवित्र है। अठारह हे पृथ्वी, तू मेरे लहू को न ढांपना, और मेरी दोहाई कहीं न रुके। उन्नीस अब भी स्वर्ग में मेरा साक्षी है, और मेरा गवाह ऊपर है। बीस मेरे मित्र मुझसे घृणा करते हैं, परंतु मैं परमेश्वर के सामने आंसू बहाता हूँ। इक्कीस की कोई परमेश्वर के सामने सज्जन का मुकदमा लड़े, जैसा कोई अपने पड़ोसी के लिए लड़ता है। बाईस क्योंकि थोड़े ही वर्षों के बीतने पर मैं उस मार्ग से चला जाऊंगा, जिससे मैं फिर वापस न लौटूंगा। अध्याय सत्रह। एक मेरा प्राण निकलने पर है, मेरे दिन पूरे हो चुके हैं, मेरे लिए कब्र तैयार है। दो निश्चय जो मेरे संग हैं वे ठट्ठा करने वाले हैं, और उनका झगड़ा रगड़ा मुझे लगातार दिखाई देता है। तीन जमानत दे, अपने और मेरे बीच में तू ही जामिन हो, कौन है जो मेरे हाथ पर हाथ मारे। चार तूने इनके मन को समझने से रोका है, इस कारण तू इनको प्रबल न होने देगा। पांच जो लूट के भाग के लिए अपने मित्रों की चुगली खाता है, उसके लड़कों की आंखें अंधी हो जाएंगी। छह उसने ऐसा किया कि सब लोग मेरी उपमा देते हैं, और लोग मेरे मुंह पर थूकते हैं। सात खेद के मारे मेरी आंखों में धुंधलापन छा गया है, और मेरे सब अंग छाया के समान हो गए हैं। आठ इसे देखकर सीधे लोग चकित होते हैं, और जो निर्दोष हैं वे भक्तिहीन के विरुद्ध भड़क उठते हैं। नौ तो भी धर्मी लोग अपना मार्ग पकड़े रहेंगे, और शुद्ध काम करने वाले सामर्थ्य पर सामर्थ्य पाते जाएंगे। दस तुम सब के सब मेरे पास आओ तो आओ, परंतु मुझे तुम लोगों में एक भी बुद्धिमान न मिलेगा। ग्यारह मेरे दिन तो बीत चुके, और मेरी योजनाएं मिट गईं, और जो मेरे मन में था वह नष्ट हुआ है। बारह वे रात को दिन ठहराते, वे कहते हैं, अंधियारे के निकट उजियाला है। तेरह यदि मेरी आशा यह हो कि अधोलोक मेरा धाम होगा, यदि मैंने अंधियारे में अपना बिछौना बिछा लिया है। चौदह यदि मैंने सराहत से कहा, तू मेरा पिता है, और कीड़े से कि तू मेरी माँ और मेरी बहन है। पंद्रह तो मेरी आशा कहाँ रही? मेरी आशा किसके देखने में आएगी? सोलह क्या वह अधोलोक में उतर जाएगी? क्या उस समेत मुझे भी मिट्टी में विश्राम मिलेगा? अध्याय अठारह। बिल्दद का कथन। एक तब शूही बिल्दद ने कहा, दो तुम कब तक फंदे लगा लगाकर वचन पकड़ते रहोगे?
चित लगाओ, तब हम बोलेंगे। तीन हम लोग तुम्हारी दृष्टि में क्यों पशु के तुल्य समझे जाते और अशुद्ध ठहरे हैं। चार हे अपने को क्रोध में फाड़ने वाले, क्या तेरे निमित्त पृथ्वी उजड़ जाएगी और चट्टान अपने स्थान से हट जाएगी। पाँच निश्चय दुष्टों का दीपक बुझ जाएगा और उसकी आग की लौ न चमकेगी। छह उसके डेरे में का उजियाला अंधेरा हो जाएगा और उसके ऊपर का दिया बुझ जाएगा। सात उसके बड़े बड़े डग छोटे हो जाएंगे और वह अपनी ही युक्ति के द्वारा गिरेगा। आठ वह अपना ही पांव जाल में फंसाएगा, वह फंदों पर चलता है। नौ उसकी एड़ी फंदे में फंस जाएगी और वह जाल में पकड़ा जाएगा। दस फंदे की रस्सियां उसके लिए भूमि में और जाल रास्ते में छिपा दिया गया है। ग्यारह चारों ओर से डरावनी वस्तुएं उसे डराएंगी और उसके पीछे पड़कर उसको भगाएंगी। बारह उसका बल दू ख से घट जाएगा और विपत्ति उसके पास ही तैयार रहेगी। तेरह वह उसके अंग को खा जाएगी, वरन काल का पहिलौठा उसके अंगों को खा लेगा। चौदह अपने जिस डेरे का भरोसा वह करता है, उससे वह छीन लिया जाएगा और वह भयंकरता के राजा के पास पहुंचाया जाएगा। पंद्रह जो उसके यहाँ का नहीं है वह उसके डेरे में वास करेगा और उसके घर पर गंधक छितराई जाएगी। सोलह उसकी जड़ सूख जाएगी और डालियां कट जाएंगी। सत्रह पृथ्वी पर से उसका स्मरण मिट जाएगा और बाजार में उसका नाम कभी न सुन पड़ेगा। अठारह वह उजियाले से अंधियारे में धकेल दिया जाएगा और जगत में से भी भगाया जाएगा। उन्नीस उसके कुटुंबियों में उसके कोई पुत्र पौत्र न रहेगा और जहां वह रहता था वहां कोई बचा न रहेगा। बीस उसका दिन देखकर पश्चिम के लोग चकित होंगे और पूरब के निवासियों के रोए खड़े हो जाएंगे। इक्कीस नी संदेह कुटिल लोगों के निवास ऐसे हो जाते हैं और जिसको परमेश्वर का ज्ञान नहीं रहता उसका स्थान ऐसा ही हो जाता है। अध्याय उन्नीस। अय्यूब का उत्तर। एक तब अय्यूब ने कहा, दो तुम कब तक मेरे प्राण को दू ख देते रहोगे और बातों से मुझे चूर चूर करोगे। तीन इन दसों बार तुम लोग मेरी निंदा ही करते रहे, तुम्हें लज्जा नहीं आती कि तुम मेरे साथ कठोरता का बर्ताव करते हो। चार मान लिया कि मुझसे भूल हुई, तो भी वह भूल तो मेरे ही सिर पर रहेगी। पाँच यदि तुम सचमुच मेरे विरुद्ध अपनी बड़ाई करते हो और प्रमाण देकर मेरी निंदा करते हो, छह तो यह जान लो कि परमेश्वर ने मुझे गिरा दिया है और मुझे अपने जाल में फंसा लिया है। सात देखो, मैं उपद्रव उपद्रव यूं चिल्लाता रहता हूँ, परंतु कोई नहीं सुनता, मैं सहायता के लिए दुहाई देता रहता हूँ, परंतु कोई न्याय नहीं करता। आठ उसने मेरे मार्ग को ऐसा रूंधा है कि मैं आगे चल नहीं सकता और मेरी डगरें अंधेरी कर दी हैं। नौ मेरा वैभव उसने हर लिया है और मेरे सिर पर से मुकुट उतार दिया है। दस उसने चारों ओर से मुझे तोड़ दिया, बस मैं जाता रहा और मेरी आशा को उसने वृक्ष के समान उखाड़ डाला है।
ग्यारह उसने मुझ पर अपना क्रोध भड़काया है और अपने शत्रुओं में मुझे गिनता है। बारह उसके दल इकट्ठे होकर मेरे विरुद्ध मोर्चा बांधते हैं और मेरे डेरे के चारों ओर छावनी डालते हैं। तेरह उसने मेरे भाइयों को मुझसे दूर किया है और जो मेरी जान पहचान के थे, वे बिल्कुल अनजान हो गए हैं। चौदह मेरे कुटुंबी मुझे छोड़ गए हैं और मेरे परम मित्र मुझे भूल गए हैं। पंद्रह जो मेरे घर में रहा करते थे, वे वरन मेरी दासियाँ भी मुझे अनजाना गिनने लगी हैं। उनकी दृष्टि में मैं परदेशी हो गया हूँ। सोलह जब मैं अपने दास को बुलाता हूँ, तब वह नहीं बोलता, मुझे उससे गिड़गिड़ाना पड़ता है। सत्रह मेरी सांस मेरी स्त्री को और मेरी गंध मेरे भाइयों की दृष्टि में घिनौनी लगती है। अठारह लड़के भी मुझे तुच्छ जानते हैं, और जब मैं उठने लगता तब वे मेरे विरुद्ध बोलते हैं। उन्नीस मेरे सब परम मित्र मुझसे द्वेष रखते हैं, और जिनसे मैंने प्रेम किया वे पलटकर मेरे विरोधी हो गए हैं। बीस मेरी खाल और मांस मेरी हड्डियों से सट गए हैं, और मैं मृत्यु से बाल बाल बच गया हूँ। इक्कीस हे मेरे मित्रों, मुझ पर दया करो, दया, क्योंकि परमेश्वर ने मुझे मारा है। बाईस तुम परमेश्वर के समान क्यों मेरे पीछे पड़े हो? तुम मेरे मांस से क्यों तृप्त नहीं हुए? तेईस भला होता कि मेरी बातें लिखी जाती, भला होता कि वे पुस्तक में लिखी जाती। चौबीस और लोहे की टांकी और सीसे से वे सदा के लिए चट्टान पर खोदी जाती। पच्चीस मुझे तो निश्चय है कि मेरा छुड़ाने वाला जीवित है, और वह अंत में पृथ्वी पर खड़ा होगा। छब्बीस और अपनी खाल के इस प्रकार नष्ट हो जाने के बाद भी मैं शरीर में होकर परमेश्वर का दर्शन पाऊंगा। सत्ताईस उसका दर्शन मैं आप अपनी आंखों से अपने लिए करूंगा, और कोई दूसरा नहीं। यद्यपि मेरा हृदय अंदर ही अंदर चूर चूर भी हो जाए, अट्ठाईस तो भी मुझमें तो धर्म का मूल पाया जाता है। और तुम जो कहते हो हम इसको कैसे सताएं। उनतीस तो तुम तलवार से डरो, क्योंकि क्रोध का परिणाम तलवार का दंड है, जिससे तुम जान लो कि न्याय होता है। अध्याय बीस। सोपर का तर्क। एक तब नामाती सोपर ने कहा, दो मेरा जी चाहता है कि उत्तर दूं, और इसलिए बोलने में फुर्ती करता हूँ। तीन मैंने ऐसी चितनी सुनी जिससे मेरी निंदा हुई, और मेरी आत्मा अपनी समझ के अनुसार तुझे उत्तर देती है। चार क्या तू यह नियम नहीं जानता जो प्राचीन और उस समय का है, जब मनुष्य पृथ्वी पर बसाया गया? पांच की दुष्टों का ताली बजाना जल्दी बंद हो जाता और भक्तिहीनों का आनंद पल भर का होता है। छह चाहे ऐसे मनुष्य का महात्म्य आकाश तक पहुंच जाए और उसका सिर बादलों तक पहुंचे, सात तो भी वह अपनी विष्ठा के समान सदा के लिए नष्ट हो जाएगा, और जो उसको देखते थे वे पूछेंगे कि वह कहाँ रहा।
आठ वह स्वप्न के समान लोप हो जाएगा और किसी को फिर न मिलेगा, रात में देखे हुए रूप के समान वह रहने न पाएगा। नौ जिसने उसको देखा हो फिर उसे न देखेगा, और अपने स्थान पर उसका कुछ पता न रहेगा। दस उसके बाल बच्चे कंगालों से भी विनती करेंगे, और वह अपने ही हाथों से अपना माल लौटा देगा। ग्यारह उसकी हड्डियों में जवानी का बल भरा हुआ है, परंतु वह उसी के साथ मिट्टी में मिल जाएगा। बारह चाहे बुराई उसको मीठी लगे, और वह उसे अपनी जीभ के नीचे छिपा रखे। तेरह और वह उसे बचा रखे और न छोड़े, वरन उसे अपने तालू के बीच दबा रखे। चौदह तो भी उसका भोजन उसके पेट में पलटेगा, वह उसके अंदर नाग का सा विष बन जाएगा। पंद्रह उसने जो धन निगल लिया है उसे वह फिर उगल देगा, परमेश्वर उसे उसके पेट में से निकाल देगा। सोलह वह नागों का विष चूस लेगा, वह करेत के डसने से मर जाएगा। सत्रह वह नदियों अर्थात मधु और दही की नदियों को देखने न पाएगा। अठारह जिसके लिए उसने परिश्रम किया, उसको उसे लौटा देना पड़ेगा, और वह उसे निगलने न पाएगा। उसकी मोल ली हुई वस्तुओं से जितना आनंद होना चाहिए, उतना उसे न मिलेगा। उन्नीस क्योंकि उसने कंगालों को पीसकर छोड़ दिया, उसने घर को छीन लिया, उसको वह बढ़ाने न पाएगा। बीस लालसा के मारे उसको कभी शांति नहीं मिलती थी, इसलिए वह अपनी कोई मनभावनी वस्तु बचा न सकेगा। इक्कीस कोई वस्तु उसका कौर बिना हुए न बचती थी, इसलिए उसका कुशल बना न रहेगा। बाईस पूरी संपत्ति रहते हुए भी वह सकेती में पड़ेगा, तब सब दुखियों के हाथ उस पर उठेंगे। तेईस ऐसा होगा कि उसका पेट भरने के लिए परमेश्वर अपना क्रोध उस पर भड़काएगा, और रोटी खाने के समय वह उस पर पड़ेगा। चौबीस वह लोहे के हथियार से भागेगा, और पीतल के धनुष से मारा जाएगा। पच्चीस वह उस तीर को खींचकर अपने पेट से निकालेगा, उसकी चमकीली नोक उसके पित्ते से होकर निकलेगी, भय उसमें समाएगा। छब्बीस उसके गड़े हुए धन पर घोर अंधकार छा जाएगा, वह ऐसी आग से भस्म होगा, जो मनुष्य की फूंकी हुई न हो, और उसी से उसके डेरे में जो बचा हो वह भी भस्म हो जाएगा। सत्ताईस आकाश उसका अधर्म प्रकट करेगा, और पृथ्वी उसके विरुद्ध खड़ी होगी। अट्ठाईस उसके घर की बढ़ती जाती रहेगी, वह परमेश्वर के क्रोध के दिन बढ़ जाएगी। उनतीस परमेश्वर की ओर से दुष्ट मनुष्य का अंश, और उसके लिए परमेश्वर का ठहराया हुआ भाग यही है। अध्याय इक्कीस। अय्यूब का सोपर को उत्तर। एक तब अय्यूब ने कहा, दो चित्त लगाकर मेरी बात सुनो, और तुम्हारी शांति यही ठहरे। तीन मेरी कुछ तो सहो कि मैं भी बातें करूं, और जब मैं बातें कर चुकूं, तब ठट्ठा करना। चार क्या मैं किसी मनुष्य की दोहाई देता हूँ, फिर मैं अधीर क्यों न हूँ। पांच मेरी ओर देखकर चकित हो, और अपनी अपनी उंगली दांतों तले दबाओ। छह जब मैं स्मरण करता तब मैं घबरा जाता हूँ, और मेरी देह थर थर कांपने लगती है। सात क्या कारण है कि दुष्ट लोग जीवित रहते हैं, वरन बूढ़े भी हो जाते, और उनका धन बढ़ता जाता है।
आठ उनकी संतान उनके संग और उनके बाल बच्चे उनकी आँखों के सामने बने रहते हैं। नौ उनके घर में भयरहित कुशल रहता है और परमेश्वर की छड़ी उन पर नहीं पड़ती। दस उनका साँड़ गाभिन करता और चूकता नहीं, उनकी गायें ब्याती हैं और गर्भ कभी नहीं गिराती। ग्यारह वे अपने लड़कों को झुंड के झुंड बाहर जाने देते हैं और उनके बच्चे नाचते हैं। बारह वे डफ और वीणा बजाते हुए गाते और बांसुरी के शब्द से आनंदित होते हैं। तेरह वे अपने दिन सुख से बिताते और पल भर ही में अधोलोक में उतर जाते हैं। चौदह तो भी वे परमेश्वर से कहते, हमसे दूर हो, तेरी गति जानने की हमको इच्छा नहीं रहती। पंद्रह सर्वशक्तिमान क्या है कि हम उसकी सेवा करें? यदि हम उससे विनती भी करें तो हमें क्या लाभ होगा? सोलह देखो, क्या उनका कुशल उनके हाथ में नहीं रहता? दुष्ट लोगों का विचार मुझसे दूर रहे। सत्रह कितनी बार दुष्टों का दीपक बुझता है, या उन पर विपत्ति आ पड़ती है, या परमेश्वर क्रोध करके उनके भाग में शोक देता है। अठारह क्या वे वायु से उड़ाए हुए भूसे और बवंडर से उड़ाई हुई भूसी के समान होते हैं। उन्नीस तुम कहते हो, परमेश्वर उसके अधर्म का दंड उसके बाल बच्चों के लिए रख छोड़ता है, वह उसका बदला उन्हीं को दे ताकि वह जान ले। बीस दुष्ट अपना नाश अपनी ही आँखों से देखे और सर्वशक्तिमान के क्रोध में से आप पी ले। इक्कीस क्योंकि जब उसके महीनों की गिनती कट चुकी तो अपने बाद वाले घराने से उसका क्या काम रहा। बाईस क्या परमेश्वर को कोई ज्ञान सिखाएगा? वह तो ऊँचे पद पर रहने वालों का भी न्याय करता है। तेईस कोई तो अपने पूरे बल में बड़े चैन और सुख से रहकर मर जाता है। चौबीस उसकी देह दूध से और उसकी हड्डियाँ गूदे से भरी रहती हैं। पच्चीस कोई अपने जीव में कुड़कुड़ का बिना सुख भोगे मर जाता है। छब्बीसवें दोनों एक समान मिट्टी में मिल जाते हैं और कीड़े उन्हें ढांक लेते हैं। सत्ताईस देखो, मैं तुम्हारी कल्पनाएँ जानता हूँ और उन युक्तियों को भी जो तुम मेरे विषय में अन्याय से करते हो। अट्ठाईस तुम कहते हो, रईस का घर कहाँ रहा? दुष्टों के निवास के डेरे कहाँ रहे? उनतीस परंतु क्या तुमने बटोहियों से कभी नहीं पूछा? क्या तुम उनके इस विषय के प्रमाणों से अनजान हो? तीस की विपत्ति के दिन दुर्जन सुरक्षित रहता है और महाप्रलय के समय ऐसे लोग बचाए जाते हैं। इकतीस उसकी चाल उसके मुंह पर कौन कहेगा? उसने जो किया है उसका बदला कौन देगा? बत्तीस तो भी वह कब्र को पहुंचाया जाता है और लोग उस कब्र की रखवाली करते रहते हैं। तैंतीस नाले के ढेले उसको सुखदायक लगते हैं और जैसे पूर्वकाल के लोग अनगिनत जा चुके, वैसे ही सब मनुष्य उसके बाद भी चले जाएंगे। चौंतीस तुम्हारे उत्तरों में तो झूठ ही पाया जाता है, इसलिए तुम क्यों मुझे व्यर्थ शांति देते हो?
अध्याय बाईस। तृतीय संवाद एलीपज का आरोप। एक तब तेमानी एलीपज ने कहा, दो, क्या मनुष्य से परमेश्वर को लाभ पहुँच सकता है? जो बुद्धिमान है, वह अपने ही लाभ का कारण होता है। तीन, क्या तेरे धर्मी होने से सर्वशक्तिमान सुख पा सकता है? तेरी चाल की खराई से क्या उसे कुछ लाभ हो सकता है? चार, वह तो तुझे डांटता है और तुझसे मुकदमा लड़ता है, तो क्या यह तेरी भक्ति के कारण है? पाँच, क्या तेरी बुराई बहुत नहीं? तेरे अधर्म के कामों का कुछ अंत नहीं। छह, तूने अपने भाई का बंधक अकारण रख लिया है और नंगे के वस्त्र उतार लिए हैं। सात, थके हुए को तूने पानी न पिलाया और भूखे को रोटी देने से इनकार किया। आठ, जो बलवान था उसी को भूमि मिली और जिस पुरुष की प्रतिष्ठा थी वही उसमें बस गया। नौ, तूने विधवाओं को छूछे हाथ लौटा दिया और अनाथों की बाहें तोड़ डाली। दस, इस कारण तेरे चारों ओर फंदे लगे हैं और अचानक डर के मारे तू घबरा रहा है। ग्यारह, क्या तू अंधियारे को नहीं देखता और उस बाढ़ को जिसमें तू डूब रहा है? बारह, क्या परमेश्वर स्वर्ग के ऊंचे स्थान में नहीं है? ऊंचे से ऊंचे तारों को देख कि वे कितने ऊंचे हैं। तेरह, फिर तू कहता है, परमेश्वर क्या जानता है? क्या वह घोर अंधकार की आड़ में होकर न्याय कर सकता है? चौदह, काली घटाओं से वह ऐसा छिपा रहता है कि वह कुछ नहीं देख सकता, वह तो आकाशमंडल ही के ऊपर चलता फिरता है। पंद्रह, क्या तू उस पुराने रास्ते को पकड़े रहेगा जिस पर अनर्थ करने वाले चलते हैं? सोलह, वे अपने समय से पहले उठा लिए गए और उनके घर की नींव नदी बहा ले गई। सत्रह, उन्होंने परमेश्वर से कहा था, हमसे दूर हो जा, और यह कि सर्वशक्तिमान हमारा क्या कर सकता है। अठारह, तो भी उसने उनके घर अच्छे अच्छे पदार्थों से भर दिए, परंतु दुष्ट लोगों का विचार मुझसे दूर रहे। उन्नीस, धर्मी लोग देखकर आनंदित होते हैं और निर्दोष लोग उनकी हंसी करते हैं। बीस, जो हमारे विरुद्ध उठे थे, नी संदेह मिट गए और उनका बड़ा धन आग का कौर हो गया है। इक्कीस, उससे मेलमिलाप कर तब तुझे शांति मिलेगी और इससे तेरी भलाई होगी। बाईस, उसके मुंह से शिक्षा सुन ले और उसके वचन अपने मन में रख। तेईस, यदि तू सर्वशक्तिमान की ओर फिर के समीप जाए और अपने डेरे से कुटिल काम दूर करे तो तू बन जाएगा। चौबीस, तू अपनी अनमोल वस्तुओं को धूल पर, वरन ओपीर का कुंदन भी नालों के पत्थरों में डाल दे। पच्चीस, तब सर्वशक्तिमान आप तेरी अनमोल वस्तु और तेरे लिए चमकीली चांदी होगा। छब्बीस, तब तू सर्वशक्तिमान से सुख पाएगा और परमेश्वर की ओर अपना मुंह बेखटके उठा सकेगा। सत्ताईस, तू उससे प्रार्थना करेगा और वह तेरी सुनेगा और तू अपनी मन्नतों को पूरी करेगा। अट्ठाईस, जो बात तू ठाने वह तुझसे बन भी पड़ेगी और तेरे मार्गों पर प्रकाश रहेगा। उनतीस, चाहे दुर्भाग्य हो तो भी तू कहेगा कि सौभाग्य होगा, क्योंकि वह नम्र मनुष्य को बचाता है। तीस, वरन जो निर्दोष न हो उसको भी वह बचाता है, तेरे शुद्ध कामों के कारण तू छुड़ाया जाएगा।
अध्याय तेईस। अय्यूब का एलीपज को उत्तर। एक तब अय्यूब ने कहा, दो, मेरी कुड़कुड़ाहट अब भी नहीं रुक सकती, मेरी मार मेरे कराहने से भारी है। तीन भला होता कि मैं जानता कि वह कहाँ मिल सकता है, तब मैं उसके विराजने के स्थान तक जा सकता। चार मैं उसके सामने अपना मुकदमा पेश करता और बहुत से प्रमाण देता। पाँच मैं जान लेता कि उसने मुझसे उत्तर में क्या कहा है, और जो कुछ वह मुझसे कहता वह मैं समझ लेता। छह क्या वह अपना बड़ा बल दिखाकर मुझसे मुकदमा लड़ता? नहीं, वह मुझ पर ध्यान देता। सात सज्जन उससे विवाद कर सकते, और इस रीति मैं अपने न्याय के हाथ से सदा के लिए छूट जाता। आठ देखो, मैं आगे जाता हूँ परंतु वह नहीं मिलता, मैं पीछे हटता हूँ परंतु वह दिखाई नहीं पड़ता। नौ जब वह बाईं ओर काम करता है तब वह मुझे दिखाई नहीं देता, वह दाहिनी ओर ऐसा छिप जाता है कि मुझे वह दिखाई ही नहीं पड़ता। दस परंतु वह जानता है कि मैं कैसी चाल चला हूँ, और जब वह मुझे तालेगा तब मैं सोने के समान निकलूंगा। ग्यारह मेरे पैर उसके मार्गों में स्थिर रहे, और मैं उसी का मार्ग बिना मुड़े थामे रहा। बारह उसकी आज्ञा का पालन करने से मैं न हटा, और मैंने उसके वचन अपनी इच्छा से कहीं अधिक काम के जानकर सुरक्षित रखे। तेरह परंतु वह एक ही बात पर अड़ा रहता है, और कौन उसको उससे फिरा सकता है? जो कुछ उसका जी चाहता है वही वह करता है। चौदह जो कुछ मेरे लिए उसने ठान लिया है उसी को वह पूरा करता है, और उसके मन में ऐसी ऐसी बहुत सी बातें हैं। पंद्रह इस कारण मैं उसके सम्मुख घबरा जाता हूँ, जब मैं सोचता हूँ तब उससे थरथरा उठता हूँ। सोलह क्योंकि मेरा मन परमेश्वर ही ने कच्चा कर दिया, और सर्वशक्तिमान ही ने मुझको घबरा दिया है। सत्रह क्योंकि मैं अंधकार से घिरा हुआ हूँ, और घोर अंधकार ने मेरे मुंह को ढांप लिया है। अध्याय चौबीस। एक सर्वशक्तिमान ने समय क्यों नहीं ठहराया, और जो लोग उसका ज्ञान रखते हैं वे उसके दिन क्यों देखने नहीं पाते? दो कुछ लोग भूमि की सीमा को बढ़ाते और भेड़ बकरियां छीनकर चराते हैं। तीन वे अनाथों का गधा हाँक ले जाते और विधवा का बैल बंधक रखते हैं। चार वे दरिद्र लोगों को मार्ग से हटा देते और देश के दीनों को इकट्ठे छिपना पड़ता है। पांच देखो, वे जंगली गधों के समान अपने काम को और कुछ भोजन यत्न से ढूंढने को निकल जाते हैं। उनके बाल बच्चों का भोजन उनको जंगल से मिलता है। छह उनको खेत में चारा काटना और दुष्टों की बची बचाई दाख बटोरना पड़ता है। सात रात को उन्हें बिना वस्त्र नंगे पड़े रहना और जाड़े के समय बिना ओढ़े पड़े रहना पड़ता है। आठवें पहाड़ों पर की वर्षा से भीगे रहते और शरण न पाकर चट्टान से लिपट जाते हैं। नौ कुछ लोग अनाथ बालक को मां की छाती पर से छीन लेते हैं और दीन लोगों से बंधक लेते हैं। दस जिससे वे बिना वस्त्र नंगे फिरते हैं और भूख के मारे पुलियां ढोते हैं। ग्यारह वे उनकी दीवारों के भीतर तेल पेरते और उनके कुंडों में दाख रौंदते हुए भी प्यासे रहते हैं।
बारह वे बड़े नगर में कराहते हैं और घायल किए हुओं का जी दोहाई देता है, परंतु परमेश्वर मूर्खता का हिसाब नहीं लेता। तेरह कुछ लोग उजियाले से बैर रखते, वे उसके मार्गों को नहीं पहचानते और न उसके मार्गों में बने रहते हैं। चौदह हत्यारा पौ फत्ते ही उठकर दीन दरिद्र मनुष्य को घात करता और रात को चोर बन जाता है। पंद्रह व्यभिचारी यह सोचकर कि कोई मुझको देखने न पाए, दिन डूबने की राह देखता रहता है और वह अपना मुंह छिपाए भी रखता है। सोलह वे अंधियारे के समय घरों में सेंध मारते और दिन को छिपे रहते हैं, वे उजियाले को जानते भी नहीं। सत्रह इसलिए उन सबों को भोर का प्रकाश घोर अंधकार सा जान पड़ता है, क्योंकि घोर अंधकार के भय से वे मित्रता रखते हैं। सोपर का कथन। अठारह वे जल के ऊपर हल्की वस्तु के सरीखे हैं, उनके भाग को पृथ्वी के रहने वाले कोसते हैं, और वे अपनी दाख की बारियों में लौटने नहीं पाते। उन्नीस जैसे सूखे और धूप से हिम का जल सूख जाता है, वैसे ही पापी लोग अधोलोक में सूख जाते हैं। बीस माता भी उसको भूल जाती और कीड़े उसे चूसते हैं, भविष्य में उसका स्मरण न रहेगा, इस रीति टेढ़ा काम करने वाला वृक्ष के समान कट जाता है। इक्कीस वह बांझ स्त्री को जो कभी नहीं जनी लूटता और विधवा से भलाई करना नहीं चाहता है। बाईस बलात्कारियों को भी परमेश्वर अपनी शक्ति से खींच लेता है, जो जीवित रहने की आशा नहीं रखता वह भी फिर उठ बैठता है। तेईस वह उन्हें ऐसे बेखटके कर देता है कि वे संभले रहते हैं और उसकी कृपा दृष्टि उनकी चाल पर लगी रहती है। चौबीस वे थोड़ी देर के लिए बढ़ते हैं, तब जाते रहते हैं, वे दबाए जाते और सबों के समान रख लिए जाते हैं और अनाज की बाल के समान काटे जाते हैं। पच्चीस क्या यह सब सच नहीं? कौन मुझे झुठलाएगा? कौन मेरी बातें निकम्मी ठहराएगा? अध्याय पच्चीस। बिलदद का कथन। एक तब शूही बिलदद ने कहा, दो प्रभुता करना और भय मनवाना यह उसी का काम है, वह अपने ऊंचे ऊंचे स्थानों में शांति रखता है। तीन क्या उसकी सेनाओं की गिनती हो सकती है? कौन है जिस पर उसका प्रकाश नहीं पड़ता? चार फिर मनुष्य परमेश्वर की दृष्टि में धर्मी कैसे ठहर सकता है? जो स्त्री से उत्पन्न हुआ है वह कैसे निर्मल हो सकता है? पांच देख, उसकी दृष्टि में चंद्रमा भी अंधेरा ठहरता और तारे भी निर्मल नहीं ठहरते। छह फिर मनुष्य की क्या गिनती जो कीड़ा है, और आदमी कहाँ रहा जो केंचुआ है। अध्याय छब्बीस। अय्यूब का उत्तर। एक तब अय्यूब ने कहा, दो निर्बल जन की तूने कितनी बड़ी सहायता की, और जिसकी बाह में सामर्थ्य नहीं उसको तूने कैसे संभाला है। तीन निर्बुद्धि मनुष्य को तूने कितनी अच्छी सम्मति दी, और अपनी खरी बुद्धि कैसी भली भांति प्रकट की है। चार तूने किसके हित के लिए बातें कहीं, और किसके मन की बातें तेरे मुंह से निकली।
बिलदद का कथन। पाँच, बहुत दिन के मरे हुए लोग भी जलनिधि और उसके निवासियों के तले तड़पते हैं। छह, अधोलोक उसके सामने उघड़ा रहता है और विनाश का स्थान ढक नहीं सकता। सात, वह उत्तर दिशा को निराधार फैलाए रहता है और बिना टेक पृथ्वी को लटकाए रखता है। आठ, वह जल को अपनी काली घटाओं में बाँध रखता और बादल उसके बोझ से नहीं फटता। नौ, वह अपने सिंहासन के सामने बादल फैलाकर उसको छिपाए रखता है। दस, उजियाले और अंधियारे के बीच जहाँ सीमा बंधी है, वहाँ तक उसने जलनिधि की सीमा ठहरा रखी है। ग्यारह, उसकी घुड़की से आकाश के खंभे थरथराकर चकित होते हैं। बारह, वह अपने बल से समुद्र को शांत करता और अपनी बुद्धि से रहब को छेद देता है। तेरह, उसकी श्वास से आकाशमंडल स्वच्छ हो जाता है, वह अपने हाथ से वेग भागने वाले नाग को मार देता है। चौदह, देखो, ये तो उसकी गति के किनारे ही हैं और उसकी आहट फुसफुसाहट ही सी तो सुन पड़ती है, फिर उसके पराक्रम के गरजने का भेद कौन समझ सकता है। अध्याय सत्ताईस। अय्यूब का उत्तर। एक अय्यूब ने और भी अपनी गूढ़ बात उठाई और कहा, दो, मैं परमेश्वर के जीवन की शपथ खाता हूँ जिसने मेरा न्याय बिगाड़ दिया, अर्थात उस सर्वशक्तिमान के जीवन की जिसने मेरा प्राण कड़वा कर दिया। तीन, क्योंकि अब तक मेरी सांस बराबर आती है और परमेश्वर का आत्मा मेरे नथुनों में बना है। चार, मैं यह कहता हूँ कि मेरे मुंह से कोई कुटिल बात न निकलेगी और न मैं कपट की बातें बोलूँगा। पाँच, ईश्वर न करे कि मैं तुम लोगों को सच्चा ठहराऊं, जब तक मेरा प्राण न छूटे तब तक मैं अपनी खराई से न हटूंगा। छह, मैं अपना धर्म पकड़े हुए हूँ और उसको हाथ से जाने न दूंगा, क्योंकि मेरा मन जीवन के किसी दिन के लिए मुझे दोषी नहीं ठहराता। सात, मेरा शत्रु दुष्टों के समान और जो मेरे विरुद्ध उठता है वह कुटिलों के तुल्य ठहरे। आठ, जब परमेश्वर भक्तिहीन मनुष्य का प्राण ले ले, तब यद्यपि उसने धन भी प्राप्त किया हो, तो भी उसकी क्या आशा रहेगी। नौ, जब वह संकट में पड़े, तब क्या परमेश्वर उसकी दुहाई सुनेगा। दस, क्या वह सर्वशक्तिमान में सुख पा सकेगा और हर समय परमेश्वर को पुकार सकेगा। ग्यारह, मैं तुम्हें परमेश्वर के काम के विषय शिक्षा दूंगा और सर्वशक्तिमान की बात मैं न छिपाऊंगा। बारह, देखो, तुम लोग सब के सब उसे स्वयं देख चुके हो, फिर तुम व्यर्थ विचार क्यों पकड़े रहते हो। सोपर का कथन। तेरह, दुष्ट मनुष्य का भाग परमेश्वर की ओर से यह है, और बलात्कारियों का अंश जो वे सर्वशक्तिमान के हाथ से पाते हैं वह यह है कि चौदह, चाहे उसके बच्चे गिनती में बढ़ भी जाएं, तो भी तलवार ही के लिए बढ़ेंगे और उसकी संतान पेट भर रोटी न खाने पाएगी। पंद्रह, उसके जो लोग बच जाएं वे मरकर कब्र को पहुंचेंगे और उसके यहाँ की विधवाएं न रोएंगी।
सोलह चाहे वह रुपया धूल के समान बटोर रखे और वस्त्र मिट्टी के किनकों के तुल्य अनगिनत तैयार कराए। सत्रह वह उन्हें तैयार भले ही कराए, परंतु धर्मी उन्हें पहन लेगा और उसका रुपया निर्दोष लोग आपस में बांटेंगे। अठारह उसने अपना घर कीड़े का सा बनाया और खेत के रखवाले की झोपड़ी के समान बनाया। उन्नीस वह धनी होकर लेट जाए परंतु वह गाड़ा न जाएगा, आंख खोलते ही वह जाता रहेगा। बीस भय की धाराएं उसे बहा ले जाएंगी, रात को बवंडर उसको उड़ा ले जाएगा। इक्कीस पुरवाएं उसे ऐसा उड़ा ले जाएगी और वह जाता रहेगा और उसको उसके स्थान से उड़ा ले जाएगी। बाईस क्योंकि परमेश्वर उस पर विपत्तियां बिना तरस खाए डाल देगा, उसके हाथ से वह भाग जाना चाहेगा। तेईस लोग उस पर ताली बजाएंगे और उस पर ऐसी सुस्कारियां भरेंगे कि वह अपने स्थान पर न रह सकेगा। अध्याय अट्ठाईस। बुद्धि की प्रशंसा में। एक चांदी की खानी तो होती है और सोने के लिए भी स्थान होता है जहां लोग ताते हैं। दो लोहा मिट्टी में से निकाला जाता और पत्थर पिघलाकर पीतल बनाया जाता है। तीन मनुष्य अंधियारे को दूर कर, दूर दूर तक खोद खोद कर, अंधियारे और घोर अंधकार में पत्थर ढूंढते हैं। चार जहां लोग रहते हैं वहां से दूर वे खानी खोदते हैं, वहां पृथ्वी पर चलने वालों के पांव भी नहीं पड़ते, वे मनुष्यों से दूर लटके हुए झूलते रहते हैं। पांच यह भूमि जो है, इससे रोटी तो मिलती है, परंतु उसके नीचे के स्थान मानो आग से उलट दिए जाते हैं। छह उसके पत्थर नीलमणि का स्थान है और उसी में सोने की धूल भी है। सात उसका मार्ग कोई मांसाहारी पक्षी नहीं जानता और किसी गिद्ध की दृष्टि उस पर नहीं पड़ी। आठ उस पर हिंसक पशुओं ने पांव नहीं रखा और न उससे होकर कोई सिंह कभी गया है। नौ मनुष्य चकमक के पत्थर पर हाथ लगाता और पहाड़ों को जड़ ही से उलट देता है। दस वह चट्टान खोदकर नालियां बनाता और उसकी आंखों को हर एक अनमोल वस्तु दिखाई पड़ती है। ग्यारह वह नदियों को ऐसा रोक देता है कि उनसे एक बूंद भी पानी नहीं टपकता और जो कुछ छिपा है उसे वह उजियाले में निकालता है। बारह परंतु बुद्धि कहाँ मिल सकती है और समझ का स्थान कहाँ है। तेरह उसका मोल मनुष्य को मालूम नहीं, जीवनलोक में वह कहीं नहीं मिलती। चौदह अथाह सागर कहता है, वह मुझ में नहीं है, और समुद्र भी कहता है, वह मेरे पास नहीं है। पंद्रह चोखे सोने से वह मोल लिया नहीं जाता और न उसके दाम के लिए चांदी तौली जाती है। सोलह न तो उसके साथ ओपीर के कुंदन की बराबरी हो सकती है और न अनमोल सुलेमानी पत्थर या नीलमणि की। सत्रह न सोना न कांच उसके बराबर ठहर सकता है, कुंदन के गहने के बदले भी वह नहीं मिलती। अठारह मूंगे और स्फटिकमणि की उसके आगे क्या चर्चा। बुद्धि का मोल माणिक से भी अधिक है। उन्नीस कूश देश के पद्मराग उसके तुल्य नहीं ठहर सकते और न उससे चोखे कुंदन की बराबरी हो सकती है।
बीस फिर बुद्धि कहाँ मिल सकती है और समझ का स्थान कहाँ है? इक्कीस वह सब प्राणियों की आँखों से छिपी है और आकाश के पक्षियों के देखने में नहीं आती। बाईस विनाश और मृत्यु कहती हैं, हमने उसकी चर्चा सुनी है। तेईस परंतु परमेश्वर उसका मार्ग समझता है और उसका स्थान उसको मालूम है। चौबीस वह तो पृथ्वी की छोर तक ताकता रहता है और सारे आकाशमंडल के तले देखता भालता है। पच्चीस जब उसने वायु का तौल ठहराया और जल को नपोए में नापा, छब्बीस और मैन के लिए विधि और गर्जन और बिजली के लिए मार्ग ठहराया। सत्ताईस तब उसने बुद्धि को देखकर उसका बखान भी किया और उसको सिद्ध करके उसका पूरा भेद जान लिया। अट्ठाईस तब उसने मनुष्य से कहा, देख, प्रभु का भय मानना यही बुद्धि है और बुराई से दूर रहना यही समझ है। अध्याय उनतीस। अय्यूब का अंतिम कथन। एक अय्यूब ने फिर अपनी गूढ़ बात उठाई और कहा, दो, भला होता कि मेरी दशा बीते हुए महीनों की सी होती, जिन दिनों में परमेश्वर मेरी रक्षा करता था। तीन जब उसके दीपक का प्रकाश मेरे सिर पर रहता था और उससे उजियाला पाकर मैं अंधेरे में चलता था। चार वे तो मेरी जवानी के दिन थे, जब परमेश्वर की मित्रता मेरे डेरे पर बनी रहती थी। पाँच उस समय तक तो सर्वशक्तिमान मेरे संग रहता था और मेरे बाल बच्चे मेरे चारों ओर रहते थे। छह तब मैं अपने पगों को मलाई से धोता था और मेरे पास की चट्टानों से तेल की धाराएँ बहा करती थीं। सात जब जब मैं नगर के फाटक की ओर चलकर खुले स्थान में अपने बैठने का स्थान तैयार करता था। आठ तब तब जवान मुझे देखकर छिप जाते और पुरनिये उठकर खड़े हो जाते थे। नौ हाकिम लोग भी बोलने से रुक जाते और हाथ से मुंह बंद किए रहते थे। दस प्रधान लोग चुप रहते थे और उनकी जीभ तालू से सट जाती थी। ग्यारह क्योंकि जब कोई मेरा समाचार सुनता तब वह मुझे धन्य कहता था और जब कोई मुझे देखता तब मेरे विषय साक्षी देता था। बारह क्योंकि मैं दोहाई देने वाले दीन जन को और असहाय अनाथ को भी छुड़ाता था। तेरह जो नष्ट होने पर था मुझे आशीर्वाद देता था और मेरे कारण विधवा आनंद के मारे गाती थी। चौदह मैं धर्म को पहने रहा और वह मुझे ढांके रहा, मेरा न्याय का काम मेरे लिए बागे और सुंदर पगड़ी का काम देता था। पंद्रह मैं अंधों के लिए आंखें और लंगड़ों के लिए पांव ठहरता था। सोलह दरिद्र लोगों का मैं पिता ठहरता था और जो मेरी पहचान का न था उसके मुकदमे का हाल मैं पूछताछ करके जान लेता था। सत्रह मैं कुटिल मनुष्यों की डाढ़ें तोड़ डालता और उनका शिकार उनके मुंह से छीनकर बचा लेता था। अठारह तब मैं सोचता था, मेरे दिन बालू के किनकों के समान अनगिनत होंगे और अपने ही बसेरे में मेरा प्राण छूटेगा। उन्नीस मेरी जड़ जल की ओर फैली और मेरी डाली पर ओस रात भर पड़ी रहेगी। बीस मेरी महिमा ज्यों की त्यों बनी रहेगी और मेरा धनुष मेरे हाथ में सदा नया बना रहेगा। इक्कीस लोग मेरी ओर कान लगाकर ठहरे रहते थे और मेरी सम्मति सुनकर चुप रहते थे।
बाईस जब मैं बोल चुकता था, तब वे और कुछ न बोलते थे, मेरी बातें उन पर मैन के समान बरसा करती थीं। तेईस जैसे लोग बरसात की वैसे ही मेरी भी बात देखते थे, और जैसे बरसात के अंत की वर्षा के लिए वैसे ही वे मुँह पसारे रहते थे। चौबीस जब उनको कुछ आशा न रहती थी तब मैं हंसकर उनको प्रसन्न करता था, और कोई मेरे मुँह को बिगाड़ न सकता था। पच्चीस में उनका मार्ग चुन लेता और उनमें मुख्य ठहर कर बैठा करता था, और जैसा सेना में राजा या विलाप करने वालों के बीच शांतिदाता, वैसा ही मैं रहता था। अध्याय तीस। एक परंतु अब जिनकी आयु मुझसे कम है, वे मेरी हँसी करते हैं, वे जिनके पिताओं को मैं अपनी भेड़ बकरियों के कुत्तों के काम के योग्य भी न जानता था। दो उनके भुजबल से मुझे क्या लाभ हो सकता था? उनका पौरुष तो जाता रहा। तीन वे दरिद्रता और काल के मारे दुबले पड़े हुए हैं, वे अंधेरे और सुनसान स्थानों में सूखी धूल फांकते हैं। चार वे झाड़ी के आसपास का लोनिया साग तोड़ लेते और झाव की जड़ें खाते हैं। पांचवें मनुष्यों के बीच में से निकाले जाते हैं, उनके पीछे ऐसी पुकार होती है जैसी चोर के पीछे। छह डरावने नालों में, भूमि के बिलों में और चट्टानों में उन्हें रहना पड़ता है। सातवें झाड़ियों के बीच रेंगते और बिच्छू पौधों के नीचे इकट्ठे पड़े रहते हैं। आठवें मूढ़ों और नीच लोगों के वंश हैं जो मार मार के इस देश से निकाले गए थे। नौ ऐसे ही लोग अब मुझ पर लगते गीत गाते और मुझ पर ताना मारते हैं। दसवें मुझसे घिन खाकर दूर रहते या मेरे मुँह पर थूकने से भी नहीं डरते। ग्यारह परमेश्वर ने मुझे शक्तिहीन और तुच्छ बना दिया है, इसलिए वे मेरे सामने मुँह में लगाम नहीं रखते। बारह मेरे दाहिनी ओर बाजारू लोग उठ खड़े होते हैं, वे मेरे पांव सरका देते हैं और मेरे नाश के लिए अपने उपाय बांधते हैं। तेरह जिनके कोई सहायक नहीं, वे भी मेरे रास्तों को बिगाड़ते और मेरी विपत्ति को बढ़ाते हैं। चौदह मानो बड़े नाके से घुसकर वे आ पड़ते हैं और उजाड़ के बीच में होकर मुझ पर धावा करते हैं। पंद्रह मुझ में घबराहट छा गई है और मेरा रईसपन मानो वायु से उड़ाया गया है और मेरा कुशल बादल के समान जाता रहा। सोलह अब मैं शोकसागर में डूबा जाता हूँ, दू ख के दिनों ने मुझे जकड़ लिया है। सत्रह रात को मेरी हड्डियाँ मेरे अंदर छिद जाती हैं और मेरी नसों में चैन नहीं पड़ता। अठारह मेरी बीमारी की बहुतायत से मेरे वस्त्र का रूप बदल गया है, वह मेरे कुर्ते के गले के समान मुझसे लिपटी हुई है। उन्नीस परमेश्वर ने मुझको कीचड़ में फेंक दिया है और मैं मिट्टी और राख के तुल्य हो गया हूँ। बीस मैं तेरी दुहाई देता हूँ, परंतु तू नहीं सुनता, मैं खड़ा होता हूँ परंतु तू मेरी ओर घूरने लगता है। इक्कीस तू बदलकर मुझ पर कठोर हो गया है और अपने बली हाथ से मुझे सताता है।
बाईस तू मुझे वायु पर सवार करके उड़ाता है और आंधी पानी में मुझे गला देता है। तेईस हाँ, मुझे निश्चय है कि तू मुझे मृत्यु के वश में कर देगा और उस घर में पहुंचाएगा जो सब जीवित प्राणियों के लिए ठहराया गया है। चौबीस तो भी क्या कोई गिरते समय हाथ न बढ़ाएगा और क्या कोई विपत्ति के समय दोहाई न देगा। पच्चीस क्या मैं उसके लिए रोता नहीं था जिसके दुर्दिन आते थे? क्या दरिद्र जन के कारण मैं प्राण में दुखित न होता था? छब्बीस जब मैं कुशल का मार्ग जोहता था तब विपत्ति आ पड़ी और जब मैं उजियाले की आशा लगाए था तब अंधकार छा गया। सत्ताईस मेरी अंतड़ियाँ निरंतर उबलती रहती हैं और आराम नहीं पाती, मेरे दुख के दिन आ गए हैं। अट्ठाईस में शोक का पहरावा पहने हुए मानो बिना सूर्य की गर्मी के काला हो गया हूँ। मैं सभा में खड़ा होकर सहायता के लिए दोहाई देता हूँ। उनतीस में गीदड़ों का भाई और शुतुरमुर्गों का संगी हो गया हूँ। तीस मेरा चमड़ा काला होकर मुझ पर से गिरता जाता है और ताप के मारे मेरी हड्डियां जल गई हैं। इकतीस इस कारण मेरी वीणा से विलाप और मेरी बांसुरी से रोने की ध्वनि निकलती है। अध्याय इकतीस। एक मैंने अपनी आंखों के साथ वाचा बांधी है, फिर मैं किसी कुंवारी पर कैसे आंखें लगाऊं? दो क्योंकि परमेश्वर स्वर्ग से कौन सा भाग और सर्वशक्तिमान ऊपर से कौन सी संपत्ति बांटता है। तीन क्या वह कुटिल मनुष्यों के लिए विपत्ति और अनर्थ काम करने वालों के लिए सत्यानाश का कारण नहीं है? चार क्या वह मेरी गति नहीं देखता और क्या वह मेरे पग पग को नहीं गिनता? पाँच यदि मैं व्यर्थ चाल चलता हूँ या कपट करने के लिए मेरे पैर दौड़े हों, छह तो मैं धर्म के तराजू में तौला जाऊं, ताकि परमेश्वर मेरी खराई को जान ले। सात यदि मेरे पग मार्ग से बहक गए हों और मेरा मन मेरी आंखों की देखी चाल चला हो या मेरे हाथों को कुछ कलंक लगा हो, आठ तो मैं बीज बोऊं, परंतु दूसरा खाए, वरन मेरे खेत की उपज उखाड़ डाली जाए। नौ यदि मेरा हृदय किसी स्त्री पर मोहित हो गया हो और मैं अपने पड़ोसी के द्वार पर घात में बैठा हूँ, दस तो मेरी स्त्री दूसरे के लिए पीसे और पराये पुरुष उसको भ्रष्ट करें। ग्यारह क्योंकि वह तो महापाप होता और न्यायियों से दंड पाने के योग्य अधर्म का काम होता। बारह क्योंकि वह ऐसी आग है जो जलाकर भस्म कर देती है और वह मेरी सारी उपज को जड़ से नष्ट कर देती है। तेरह जब मेरे दास या दासी ने मुझसे मेरी शिकायत की, तब यदि मैंने उनका हक मार दिया हो, चौदह तो जब ईश्वर उठ खड़ा होगा तब मैं क्या करूँगा? जब वह आएगा तब मैं क्या उत्तर दूंगा? पंद्रह जिसने मुझे गर्भ में बनाया क्या वही उसका भी बनाने वाला नहीं? क्या एक ही ने हम दोनों की सूरत गर्भ में न रची थी?
सोलह, यदि मैंने कंगालों की इच्छा पूरी न की हो, या मेरे कारण विधवा की आँखों में कभी निराशा छाई हो, सत्रह, या मैंने अपना टुकड़ा अकेला खाया हो, और उसमें से अनाथ न खाने पाए हों, अठारह, परंतु वह मेरे लड़कपन ही से मेरे साथ इस प्रकार पला जिस प्रकार पिता के साथ, और मैं जन्म ही से विधवा को पालता आया हूँ। उन्नीस, यदि मैंने किसी को वस्त्रहीन मरते हुए देखा, या किसी दरिद्र को जिसके पास ओढ़ने को न था बीस और उसको अपनी भेड़ों की ऊन के कपड़े न दिए हों, और उसने गर्म होकर मुझे आशीर्वाद न दिया हो, इक्कीस या यदि मैंने फाटक में अपने सहायक देखकर अनाथों के मारने को अपना हाथ उठाया हो। बाईस तो मेरी बांह कंधे से उखड़कर गिर पड़े और मेरी भुजा की हड्डी टूट जाए। तेईस क्योंकि परमेश्वर के प्रताप के कारण मैं ऐसा नहीं कर सकता था, क्योंकि उसकी ओर की विपत्ति के कारण मैं भयभीत होकर थरथराता था। चौबीस यदि मैंने सोने का भरोसा किया होता, या कुंदन को अपना आसरा कहा होता, पच्चीस या अपने बहुत से धन और अपनी बड़ी कमाई के कारण आनंद किया होता, छब्बीस या सूर्य को चमकते या चंद्रमा को महाशोभा से चलते हुए देखकर सत्ताईस में मन ही मन मोहित हो गया होता, और अपने मुँह से अपना हाथ चूम लिया होता, अट्ठाईस तो यह भी न्यायियों से दान पाने के योग्य अधर्म का काम होता, क्योंकि ऐसा करके मैंने सर्वश्रेष्ठ परमेश्वर का इनकार किया होता। उनतीस यदि मैं अपने बैरी के नाश से आनंदित होता, या जब उस पर विपत्ति पड़ी तब उस पर हंसा होता, तीस परंतु मैंने न तो उसको शाप देते हुए, और न उसके प्राणन की प्रार्थना करते हुए अपने मुँह से पाप किया है। इकतीस यदि मेरे डेरे के रहने वालों ने यह न कहा होता, ऐसा कोई कहाँ मिलेगा, जो इसके यहाँ का मांस खाकर तृप्त न हुआ हो। बत्तीस परदेशी को सड़क पर टिकना न पड़ता था, मैं बटोही के लिए अपना द्वार खुला रखता था। तैंतीस यदि मैंने आदम के समान अपना अपराध छिपाकर अपने अधर्म को ढांप लिया हो। चौंतीस इस कारण कि मैं बड़ी भीड़ से भय खाता था, या कुलीनों की घृणा से डर गया यहाँ तक कि मैं द्वार से बाहर न निकला। पैंतीस भला होता कि मेरा कोई सुनने वाला होता। सर्वशक्तिमान अभी मेरा न्याय चुकाए। देखो मेरा दस्तखत यही है। भला होता कि जो शिकायतनामा मेरे मुद्दई ने लिखा है वह मेरे पास होता। छत्तीस निश्चय में उसको अपने कंधे पर उठाए फिरता और सुंदर पगड़ी जानकर अपने सिर पर बांधे रहता। सैंतीस में उसको अपने पग पग का हिसाब देता, मैं उसके निकट प्रधान के समान निडर जाता। अड़तीस यदि मेरी भूमि मेरे विरुद्ध दोहाई देती हो और उसकी रेघारियां मिलकर रोती हों। उनतालीस यदि मैंने अपनी भूमि की उपज बिना मजूरी दिए खाई या उसके मालिक का प्राण लिया हो। चालीस तो गेहूँ के बदले झड़बेड़ी और जौ के बदले जंगली घास उगे। अय्यूब के वचन समाप्त हुए। अध्याय बत्तीस। एलीहू का तर्क। एक तब उन तीनों पुरुषों ने यह देखकर कि अय्यूब अपनी दृष्टि में निर्दोष है उसको उत्तर देना छोड़ दिया।
दो तब बूजी बारकेल का पुत्र एलीहू जो राम के कुल का था, उसका क्रोध भड़क उठा। अय्यूब पर उसका क्रोध इसलिए भड़क उठा कि उसने परमेश्वर को नहीं, अपने ही को निर्दोष ठहराया। तीन फिर अय्यूब के तीनों मित्रों के विरुद्ध भी उसका क्रोध इस कारण भड़का कि वे अय्यूब को उत्तर न दे सके, तो भी उसको दोषी ठहराया। चार एलीहू अपने को उनसे छोटा जानकर अय्यूब की बातों का अंत होने की बात जोहता रहा। पांच परंतु जब एलीहू ने देखा कि ये तीनों पुरुष कुछ उत्तर नहीं देते, तब उसका क्रोध भड़क उठा। छह तब बूजी बारकेल का पुत्र एलीहू कहने लगा, मैं तो जवान हूँ और तुम बहुत बूढ़े हो, इस कारण मैं रुका रहा और अपना विचार तुमको बताने से डरता था। साथ में सोचता था, जो आयु में बड़े हैं वे ही बात करें और जो बहुत वर्ष के हैं वे ही बुद्धि सिखाएं। आठ परंतु मनुष्य में आत्मा तो है ही, सर्वशक्तिमान की दी हुई सांस, जो उन्हें समझने की शक्ति देता है। नौ जो बुद्धिमान हैं वे बड़ी आयु के लोग ही नहीं, और न्याय के समझने वाले बूढ़े ही नहीं होते। दस इसलिए मैं कहता हूँ, मेरी भी सुनो, मैं भी अपना विचार बताऊंगा। ग्यारह मैं तो तुम्हारी बातें सुनने को ठहरा रहा, मैं तुम्हारे प्रमाण सुनने के लिए ठहरा रहा, जबकि तुम कहने के लिए शब्द ढूंढते रहे। बारह मैं चित लगाकर तुम्हारी सुनता रहा, परंतु किसी ने अय्यूब के पक्ष का खंडन नहीं किया और न उसकी बातों का उत्तर दिया। तेरह तुम लोग मत समझो कि हमको ऐसी बुद्धि मिली है कि उसका खंडन मनुष्य नहीं परमेश्वर ही कर सकता है। चौदह जो बातें उसने कही वह मेरे विरुद्ध नहीं कहीं, और न मैं तुम्हारी सी बातों से उसको उत्तर दूंगा। पंद्रह वे विस्मित हुए और फिर कुछ उत्तर नहीं दिया, उन्होंने बातें करना छोड़ दिया। सोलह इसलिए कि वे कुछ नहीं बोलते और चुपचाप खड़े हैं, क्या इस कारण मैं ठहरा रहूं। सत्रह परंतु अब मैं भी कुछ कहूँगा, मैं भी अपना विचार प्रकट करूँगा। अठारह क्योंकि मेरे मन में बातें भरी हैं और मेरी आत्मा मुझे उभार रही है। उन्नीस मेरा मन उस दाखमधु के समान है जो खोला न गया हो, वह नई कुप्पियों के समान फटा चाहता है। बीस शांति पाने के लिए मैं बोलूँगा, मैं मुंह खोलकर उत्तर दूंगा। इक्कीस न मैं किसी आदमी का पक्ष करूंगा और न मैं किसी मनुष्य की चापलूसी करूंगा। बाईस क्योंकि मुझे तो चापलूसी करना आता ही नहीं, नहीं तो मेरा सिरजनहार क्षण भर में मुझे उठा लेता। अध्याय तैंतीस। एक तो भी हे अय्यूब, मेरी बातें सुन ले और मेरे सब वचनों पर कान लगा। दो मैंने तो अपना मुंह खोला है और मेरी जीभ मुंह में चुलबुला रही है। तीन मेरी बातें मेरे मन की सिधाई प्रकट करेगी, जो ज्ञान मैं रखता हूँ उसे खराई के साथ कहूँगा।
चार मुझे परमेश्वर के आत्मा ने बनाया है और सर्वशक्तिमान की सांस से मुझे जीवन मिलता है। पाँच यदि तू मुझे उत्तर दे सके तो दे, मेरे सामने अपनी बातें क्रम से रचकर खड़ा हो जा। छह देख, मैं परमेश्वर के सन्मुख तेरे तुल्य हूँ, मैं भी मिट्टी का बना हुआ हूँ। सात सुन, मेरे डर के मारे तुझे घबराने की आवश्यकता नहीं है, और न तू मेरे बोझ से दबेगा। आठ नी संदेह तेरी ऐसी बात मेरे कानों में पड़ी है और मैंने तेरे वचन सुने हैं। नौ मैं तो पवित्र और निरपराध और निष्कलंक हूँ और मुझ में अधर्म नहीं है। दस देख, वह मुझसे झगड़ने के दांव ढूंढता है और मुझे अपना शत्रु समझता है। ग्यारह वह मेरे दोनों पांवों को काठ में ठोंक देता है और मेरी सारी चाल की निगरानी करता है। बारह देख, मैं तुझे उत्तर देता हूँ, इस बात में तू सच्चा नहीं है, क्योंकि परमेश्वर मनुष्य से बड़ा है। तेरह तू उससे क्यों झगड़ता है कि वह अपनी किसी बात का लेखा नहीं देता। चौदह क्योंकि परमेश्वर तो एक क्या वरन दो बार बोलता है, परंतु लोग उस पर चित्त नहीं लगाते। पंद्रह स्वप्न में या रात को दिए हुए दर्शन में, जब मनुष्य घोर निद्रा में पड़े रहते हैं या बिछौने पर सोते समय, सोलह तब वह मनुष्यों के कान खोलता है और उनकी शिक्षा पर मुहर लगाता है। सत्रह जिससे वह मनुष्य को उसके संकल्प से रोके और गर्व को मनुष्य में से दूर करे। अठारह वह उसके प्राण को गड्ढे से बचाता है और उसके जीवन को तलवार की मार से बचाता है। उन्नीस मनुष्य की ताड़ना भी होती है कि वह अपने बिछौने पर पड़ा पड़ा तड़पता है और उसकी हड्डी हड्डी में लगातार झगड़ा होता है। बीस यहाँ तक कि उसका प्राण रोटी से और उसका मन स्वादिष्ट भोजन से घृणा करने लगता है। इक्कीस उसका मांस ऐसा सूख जाता है कि दिखाई नहीं देता और उसकी हड्डियां जो पहले दिखाई नहीं देती थीं निकल आती हैं। बाईस तब वह कब्र के निकट पहुंचता है और उसका जीवन नष्ट करने वालों के वश में हो जाता है। तेईस यदि उसके लिए कोई बिछुए स्वर्गदूत मिले, जो हजार में से एक ही हो, जो भावी कहे और जो मनुष्य को बताए कि उसके लिए क्या ठीक है। चौबीस तो वह उस पर अनुग्रह करके कहता है, उसे गड्ढे में जाने से बचा ले, मुझे छुड़ौती का दाम मिल गया है। पच्चीस उस मनुष्य की देह बालक की देह से अधिक स्वस्थ और कोमल हो जाए, उसकी जवानी के दिन फिर लौट आएं। छब्बीस तब मनुष्य परमेश्वर से विनती करेगा और वह उससे प्रसन्न होगा, वह आनंद से परमेश्वर का दर्शन करेगा और वह मनुष्य को ज्यों का त्यों धर्मी कर देगा। सत्ताईस वह मनुष्य लोगों के सामने गाने और कहने लगता है, मैंने पाप किया और सच्चाई को उलट पुलट कर दिया, परंतु उसका बदला मुझे दिया नहीं गया। अट्ठाईस उसने मेरे प्राण को कब्र में पड़ने से बचाया है, मेरा जीवन उजियाले को देखेगा। उनतीस देख, ऐसे ऐसे सब काम परमेश्वर मनुष्य के साथ दो बार क्या वरन तीन बार भी करता है। तीस जिससे उसको कब्र से बचाए और वह जीवनलोक के उजियाले का प्रकाश पाए।
इकतीस हे अय्यूब, कान लगाकर मेरी सुन, चुप रह, मैं और बोलूँगा। बत्तीस यदि तुझे कुछ कहना हो तो मुझे उत्तर दे, बोल, क्योंकि मैं तुझे निर्दोष ठहराना चाहता हूँ। तैंतीस यदि नहीं तो तू मेरी सुन, चुप रह, मैं तुझे बुद्धि की बात सिखाऊँगा। अध्याय चौंतीस। एलीहू का वचन। एक फिर एलीहू यूँ कहता गया, दो, हे बुद्धिमानों, मेरी बातें सुनो, और हे ज्ञानियों, मेरी बातों पर कान लगाओ। तीन क्योंकि जैसे जीभ से चखा जाता है, वैसे ही वचन कान से परखे जाते हैं। चार जो कुछ ठीक है, हम अपने लिए चुन लें, जो भला है, हम आपस में समझ बूझ लें। पाँच क्योंकि अय्यूब ने कहा है, मैं निर्दोष हूँ और परमेश्वर ने मेरा हक मार दिया है। छह यद्यपि मैं सच्चाई पर हूँ तो भी झूठा ठहरता हूँ, मैं निरपराध हूँ, परंतु मेरा घाव असाध्य है। सात अय्यूब के तुल्य कौन शूरवीर है, जो परमेश्वर की निंदा पानी के समान पीता है। आठ जो अनर्थ करने वालों का साथ देता और दुष्ट मनुष्यों की संगति रखता है। नौ क्योंकि उसने कहा है, मनुष्य को इससे कुछ लाभ नहीं कि वह आनंद से परमेश्वर की संगति रखे। दस इसलिए हे समझवालो, मेरी सुनो, यह संभव नहीं कि परमेश्वर दुष्टता का काम करे और सर्वशक्तिमान बुराई करे। ग्यारह वह मनुष्य की करनी का फल देता है और प्रत्येक को अपनी अपनी चाल का फल भुगताता है। बारह नी संदेह परमेश्वर दुष्टता नहीं करता और न सर्वशक्तिमान अन्याय करता है। तेरह किसने पृथ्वी को उसके हाथ में सौंप दिया, या किसने सारे जगत का प्रबंध किया। चौदह यदि वह मनुष्य से अपना मन हटाए और अपना आत्मा और श्वास अपने ही में समेट ले। पंद्रह तो सब देहधारी एक संग नष्ट हो जाएंगे और मनुष्य फिर मिट्टी में मिल जाएगा। सोलह यदि तुझ में समझ है तो यह सुन और मेरी इन बातों पर कान लगा। सत्रह जो न्याय का बैरी हो, क्या वह शासन करे? जो पूर्ण धर्मी है, क्या तू उसे दुष्ट ठहराएगा? अठारह वह राजा से कहता है, तू नीच है, और प्रधानों से, तुम दुष्ट हो। उन्नीस परमेश्वर हाकिमों का पक्ष नहीं करता और धनी और कंगाल दोनों को अपने बनाए हुए जानकर उनमें कुछ भेद नहीं करता। बीस आधी रात को पल भर में वे मर जाते हैं और प्रजा के लोग हिलाए जाते और जाते रहते हैं, और प्रतापी लोग बिना हाथ लगाए उठा लिए जाते हैं। इक्कीस क्योंकि परमेश्वर की आंखें मनुष्य की चालचलन पर लगी रहती हैं और वह उसकी सारी चाल को देखता रहता है। बाईस ऐसा अंधियारा या घोर अंधकार कहीं नहीं है जिसमें अनर्थ करने वाले छिप सकें। तेईस क्योंकि उसने मनुष्य का कोई समय नहीं ठहराया कि वह परमेश्वर के सम्मुख अदालत में जाए। चौबीस वह बड़े बड़े बलवानों को बिना पूछपाछ के चूर चूर करता है और उनके स्थान पर दूसरों को खड़ा कर देता है। पच्चीस इसलिए कि वह उनके कामों को भली भांति जानता है, वह उन्हें रात में ऐसा उलट देता है कि वे चूर चूर हो जाते हैं।
छब्बीस वह उन्हें दुष्ट जानकर सबों के देखते मारता है। सत्ताईस क्योंकि उन्होंने उसके पीछे चलना छोड़ दिया है और उसके किसी मार्ग पर चित न लगाया। अट्ठाईस यहाँ तक कि उनके कारण कंगालों की दोहाई उस तक पहुँची और उसने दीन लोगों की दोहाई सुनी। उनतीस जब वह चुप रहता है तो उसे कौन दोषी ठहरा सकता है? जब वह मुँह फेर ले, तब कौन उसका दर्शन पा सकता है? जाति भर के साथ और अकेले मनुष्य, दोनों के साथ उसका बराबर का व्यवहार है। तीस ताकि भक्तिहीन राज्य करता न रहे और प्रजा फंदे में फंसाई न जाए। इकतीस क्या किसी ने कभी परमेश्वर से कहा, मैंने दंड सहा, अब मैं भविष्य में बुराई न करूँगा। बत्तीस जो कुछ मुझे नहीं सूझता, वह तू मुझे सिखा दे, और यदि मैंने टेढ़ा काम किया हो, तो भविष्य में वैसा न करूँगा। तैंतीस क्या वह तेरे ही मन के अनुसार बदला पाए क्योंकि तू उससे अप्रसन्न है? क्योंकि तुझे निर्णय करना है, न कि मुझे, इस कारण जो कुछ तुझे मालूम है, वह कह दे। चौंतीस सब ज्ञानी पुरुष वरन जितने बुद्धिमान मेरी सुनते हैं वे मुझसे कहेंगे। पैंतीस अय्यूब ज्ञान की बातें नहीं कहता और न उसके वचन समझ के साथ होते हैं। छत्तीस भला होता कि अय्यूब अंत तक परीक्षा में रहता, क्योंकि उसने अनर्थियों के से उत्तर दिए हैं। सैंतीस क्योंकि वह अपने पाप के साथ साथ विद्रोह भी बढ़ाता है और हमारे बीच ताली बजाता है और परमेश्वर के विरुद्ध बहुत सी बातें कहता है। अध्याय पैंतीस। एलीहू की वाणी। एक फिर एलीहू इस प्रकार और भी कहता गया, दो क्या तू इसे अपना हक समझता है? क्या तू दावा करता है कि तेरा धर्म परमेश्वर के धर्म से अधिक है? तीन जो तू कहता है, मुझे इससे क्या लाभ? मुझे पापी होने में और न होने में कौन सा अधिक अंतर है? चार मैं तुझे और तेरे साथियों को भी एक संग उत्तर देता हूँ। पांच आकाश की ओर दृष्टि करके देख और आकाशमंडल को ताक, जो तुझसे ऊंचा है। छह यदि तूने पाप किया है तो परमेश्वर का क्या बिगड़ता है? यदि तेरे अपराध बहुत बढ़ जाएं तो भी तू उसका क्या कर लेगा? सात यदि तू धर्मी है तो उसको क्या दे देता है, या उसे तेरे हाथ से क्या मिल जाता है? आठ तेरी दुष्टता का फल तुझ जैसे पुरुष के लिए है, और तेरे धर्म का फल भी मनुष्य मात्र के लिए है। नौ बहुत अंधेर होने के कारण वे चिल्लाते हैं, और बलवान के बाहुबल के कारण वे दोहाई देते हैं। दस तो भी कोई यह नहीं कहता, मेरा सृजने वाला परमेश्वर कहाँ है, जो रात में भी गीत गवाता है। ग्यारह जो हमें पृथ्वी के पशुओं से अधिक शिक्षा देता और आकाश के पक्षियों से अधिक बुद्धि देता है। बारह वे दोहाई देते हैं परंतु कोई उत्तर नहीं देता, यह बुरे लोगों के घमंड के कारण होता है। तेरह निश्चय परमेश्वर व्यर्थ बातें कभी नहीं सुनता और न सर्वशक्तिमान उन पर चित लगाता है।
चौदह तो तू क्यों कहता है कि वह मुझे दर्शन नहीं देता, कि यह मुकदमा उसके सामने है, और तू उसकी बात जोहता हुआ ठहरा है। पंद्रह परंतु अभी तो उसने क्रोध करके दंड नहीं दिया है, और अभिमान पर चित्त बहुत नहीं लगाया। सोलह इस कारण अय्यूब व्यर्थ मुंह खोलकर अज्ञानता की बातें बहुत बनाता है। अध्याय छत्तीस। एक फिर एलीहू ने यह भी कहा, दो कुछ ठहरा रह, और मैं तुझको समझाऊंगा, क्योंकि परमेश्वर के पक्ष में मुझे कुछ और भी कहना है। तीन मैं अपने ज्ञान की बात दूर से ले आऊंगा, और अपने सिरजनहार को धर्मी ठहराऊंगा। चार क्योंकि निश्चय मेरी बातें झूठी न होंगी, वह जो तेरे संग है वह पूरा ज्ञानी है। पाँच देख, परमेश्वर सामर्थी है, और किसी को तुच्छ नहीं जानता, वह समझने की शक्ति में समर्थ है। छह वह दुष्टों को जिलाए नहीं रखता, और दीनों को उनका हक देता है। सात वह धर्मियों से अपनी आंखें नहीं फेरता, वरन उनको राजाओं के संग सदा के लिए सिंहासन पर बैठाता है, और वे ऊंचे पद को प्राप्त करते हैं। आठ चाहे वे बेड़ियों में जकड़े जाएं और दू ख की रस्सियों से बांधे जाएं। नौ तो भी परमेश्वर उन पर उनके काम और उनका यह अपराध प्रकट करता है कि उन्होंने गर्व किया है। दस वह उनके कान शिक्षा सुनने के लिए खोलता है और आज्ञा देता है कि वे बुराई से दूर रहें। ग्यारह यदि वे सुनकर उसकी सेवा करें तो वे अपने दिन कल्याण से और अपने वर्ष सुख से पूरे करते हैं। बारह परंतु यदि वे न सुने तो वे तलवार से नष्ट हो जाते हैं और अज्ञानता में मरते हैं। तेरह परंतु वे जो मन ही मन भक्तिहीन होकर क्रोध बढ़ाते, और जब वह उनको बांधता है तब भी दुहाई नहीं देते। चौदह वे जवानी में मर जाते हैं और उनका जीवन लुच्चों के बीच में नष्ट होता है। पंद्रह वह दुखियों को उनके दुख से छुड़ाता है और उपद्रव में उनका कान खोलता है। सोलह परंतु वह तुझको भी क्लेश के मुंह में से निकालकर ऐसे चौड़े स्थान में जहां सकेती नहीं है पहुंचा देता है, और चिकना चिकना भोजन तेरी मेज पर परोसता है। सत्रह परंतु तूने दुष्टों का सा निर्णय किया है, इसलिए निर्णय और न्याय तुझसे लिपटे रहते हैं। अठारह देख, तू क्रोध में भड़क कर ठट्ठा मत कर, और न प्रायश्चित को अधिक बड़ा जानकर मार्ग से मुड़। उन्नीस क्या तेरा रोना या तेरा बल तुझे दुख से छुटकारा देगा? बीस उस रात की अभिलाषा न कर जिसमें देश देश के लोग अपने अपने स्थान से मिटाए जाते हैं। इक्कीस चौकस रह, अनर्थ काम की ओर मत फिर, तूने तो दुख से अधिक इसी को चुन लिया है। बाईस देख, परमेश्वर अपने सामर्थ्य से बड़े बड़े काम करता है, उसके समान शिक्षक कौन है? तेईस किसने उसके चलने का मार्ग ठहराया है, और कौन उससे कह सकता है, तूने अनुचित काम किया है? चौबीस उसके कामों की महिमा और प्रशंसा करना स्मरण रख, जिसकी प्रशंसा का गीत मनुष्य गाते चले आए हैं। पच्चीस सब मनुष्य उसको ध्यान से देखते आए हैं, और मनुष्य उसे दूर दूर से देखता है। छब्बीस देख, परमेश्वर महान और हमारे ज्ञान से कहीं परे है, और उसके वर्ष की गिनती अनंत है।
सत्ताईस क्योंकि वह तो जल की बूंदें ऊपर को खींच लेता है, वे कुहरे से मैन होकर टपकती हैं। अट्ठाईस वे ऊँचे ऊँचे बादल उंडेलते हैं और मनुष्यों के ऊपर बहुतायत से बरसाते हैं। उनतीस फिर क्या कोई बादलों का फैलना और उसके मंडल में का गर्जना समझ सकता है? तीस देख, वह अपने उजियाले को चारों ओर फैलाता है और समुद्र की थाह को ढांपता है। इकतीस क्योंकि वह देश देश के लोगों का न्याय इन्हीं से करता है और भोजन वस्तुएँ बहुतायत से देता है। बत्तीस वह बिजली को अपने हाथों में लेकर उसे आज्ञा देता है कि निशाने पर गिरे। तैंतीस इसकी कड़क उसी का समाचार देती है, पशु भी प्रकट करते हैं कि अंधड़ चढ़ा आता है। अध्याय सैंतीस। एक फिर इस बात पर भी मेरा हृदय कांपता है और अपने स्थान से उछल पड़ता है। दो उसके बोलने का शब्द तो सुनो और उस शब्द को जो उसके मुँह से निकलता है सुनो। तीन वह उसको सारे आकाश के तले और अपनी बिजली को पृथ्वी की छोर तक भेजता है। चार उसके पीछे गरजने का शब्द होता है, वह अपने प्रतापी शब्द से गरजता है और जब उसका शब्द सुनाई देता है तब बिजली लगातार चमकने लगती है। पाँच परमेश्वर गरज कर अपना शब्द अद्भुत रीति से सुनाता है और बड़े बड़े काम करता है जिनको हम नहीं समझते। छह वह तो हिम से कहता है, पृथ्वी पर गिर, और इसी प्रकार मैन को भी और मूसलाधार वर्षा को भी ऐसी ही आज्ञा देता है। सात वह सब मनुष्यों के हाथ पर मुहर कर देता है, जिससे उसके बनाए हुए सब मनुष्य उसको पहचाने। आठ तब वन पशु गुफाओं में घुस जाते और अपनी अपनी मांदों में रहते हैं। नौ दक्षिण दिशा से बवंडर और उत्तर दिशा से जाड़ा आता है। दस परमेश्वर की श्वास की फूंक से बर्फ पड़ती है, तब जलाशयों का पाट जम जाता है। ग्यारह फिर वह घटाओं को भाप से लादता और अपनी बिजली से भरे हुए उजियाले का बादल दूर तक फैलाता है। बारह वे उसकी बुद्धि की युक्ति से इधर उधर फिराए जाते हैं, इसलिए कि जो आज्ञा वह उनको दे, उसी को वे बसाई हुई पृथ्वी के ऊपर पूरी करें। तेरह चाहे ताड़ना देने के लिए, चाहे अपनी पृथ्वी की भलाई के लिए या मनुष्यों पर करुणा करने के लिए वह उसे भेजे। चौदह हे अय्यूब, इस पर कान लगा और सुन ले, चुपचाप खड़ा रह और परमेश्वर के आश्चर्यकर्मों पर विचार कर। पंद्रह क्या तू जानता है कि परमेश्वर कैसे अपने बादलों को आज्ञा देता और अपने बादल की बिजली को चमकाता है? सोलह क्या तू घटाओं का तौलना या सर्वज्ञानी के आश्चर्यकर्म जानता है? सत्रह जब पृथ्वी पर दक्षिणी हवा के कारण सन्नाटा रहता है, तब तेरे वस्त्र क्यों गर्म हो जाते हैं? अठारह फिर क्या तू उसके साथ आकाशमंडल को तान सकता है, जो ढाले हुए दर्पण के तुल्य दृढ़ है?
उन्नीस तू हमें यह सिखा कि उससे क्या कहना चाहिए, क्योंकि हम अंधियारे के कारण अपना व्याख्यान ठीक से नहीं रच सकते। बीस क्या उसको बताया जाए कि मैं बोलना चाहता हूँ? क्या कोई अपना सत्यानाश चाहता है? इक्कीस अभी तो आकाशमंडल में का बड़ा प्रकाश देखा नहीं जाता जब वायु चलकर उसको शुद्ध करती है। बाईस उत्तर दिशा से सुनहली ज्योति आती है, परमेश्वर भययोग्य तेज से विभूषित है। तेईस सर्वशक्तिमान जो अति सामर्थी है और जिसका भेद हम पा नहीं सकते, वह न्याय और पूर्ण धर्म को छोड़ अत्याचार नहीं कर सकता। चौबीस इसी कारण सज्जन उसका भय मानते हैं और जो अपनी दृष्टि में बुद्धिमान है उन पर वह दृष्टि नहीं करता। अध्याय अड़तीस। परमेश्वर का अय्यूब को उत्तर। एक तब यहोवा ने अय्यूब को आंधी में से यूं उत्तर दिया। दो यह कौन है जो अज्ञानता की बातें कहकर युक्ति को बिगाड़ना चाहता है? तीन पुरुष के समान अपनी कमर बांध ले, क्योंकि मैं तुझसे प्रश्न करता हूँ और तू मुझे उत्तर दे। चार जब मैंने पृथ्वी की नींव डाली तब तू कहाँ था? यदि तू समझदार हो तो उत्तर दे। पांच उसकी नाप किसने ठहराई, क्या तू जानता है? उस पर किसने सूत खींचा? छह उसकी नींव कौन सी वस्तु पर रखी गई, या किसने उसके कोने का पत्थर बिठाया? सात जबकि भोर के तारे एक संग आनंद से गाते थे और परमेश्वर के सब पुत्र जय जयकार करते थे। आठ फिर जब समुद्र ऐसा फूट निकला मानो वह गर्भ से फूट निकला, तब किसने द्वार बंद करके उसको रोक दिया? नौ जबकि मैंने उसको बादल पहनाया और घोर अंधकार में लपेट दिया। दस और उसके लिए सीमा बांधी और यह कहकर बैंडे और किवाड़े लगा दिए। ग्यारह यहीं तक आ और आगे न बढ़, और तेरी उमंडने वाली लहरें यहीं थम जाएं। बारह क्या तूने अपने जीवन में कभी भोर को आज्ञा दी और पौ को उसका स्थान जताया है? तेरह ताकि वह पृथ्वी के छोर को वश में करे और दुष्ट लोग उसमें से झाड़ दिए जाएं। चौदह वह ऐसा बदलता है जैसा मोहर के नीचे चिकनी मिट्टी बदलती है, और सब वस्तुएं मानो वस्त्र पहने हुए दिखाई देती हैं। पंद्रह दुष्टों से उनका उजियाला रोक लिया जाता है और उनकी बढ़ाई हुई बांह तोड़ी जाती है। सोलह क्या तू कभी समुद्र के सोतों तक पहुंचा है, या गहरे सागर की थाह में कभी चला फिरा है? सत्रह क्या मृत्यु के फाटक तुझ पर प्रकट हुए? क्या तू घोर अंधकार के फाटकों को कभी देखने पाया है? अठारह क्या तूने पृथ्वी की चौड़ाई को पूरी रीति से समझ लिया है? यदि तू यह सब जानता है तो बतला दे। उन्नीस उजियाले के निवास का मार्ग कहाँ है और अंधियारे का स्थान कहाँ है? बीस क्या तू उसे उसकी सीमा तक हटा सकता है और उसके घर की डगर पहचान सकता है? इक्कीस नी संदेह तू यह सब कुछ जानता होगा, क्योंकि तू तो उस समय उत्पन्न हो चुका था और तू बहुत आयु का है। बाईस फिर क्या तू कभी हिम के भंडार में बैठा या कभी ओलों के भंडार को तूने देखा है? तेईस जिसको मैंने संकट के समय और युद्ध और लड़ाई के दिन के लिए रख छोड़ा है।
चौबीस किस मार्ग से उजियाला फैलाया जाता है और पुरवाई पृथ्वी पर बहाई जाती है। पच्चीस महावृष्टि के लिए किसने नाला काटा और कड़कने वाली बिजली के लिए मार्ग बनाया है। छब्बीस की निर्जन देश में और जंगल में जहां कोई मनुष्य नहीं रहता मैन बरसाकर। सत्ताईस उजाड़ ही उजाड़ देश को सींचे और हरी घास उगाए। अट्ठाईस क्या मैन का कोई पिता है और उसकी बूंदें किसने उत्पन्न की। उनतीस किसके गर्भ से बर्फ निकला है और आकाश से गिरे हुए पाले को कौन उत्पन्न करता है। तीस जल पत्थर के समान जम जाता है और गहरे पानी की सतह जम जाती है। इकतीस क्या तू कचपचिया का गुच्छा गूंथ सकता या मृगशिरा के बंधन खोल सकता है। बत्तीस क्या तू राशियों को ठीक ठीक समय पर उदय कर सकता या सप्तर्षि को साथियों समेत लिए चल सकता है। तैंतीस क्या तू आकाशमंडल की विधियां जानता और पृथ्वी पर उनका अधिकार ठहरा सकता है। चौंतीस क्या तू बादलों तक अपनी वाणी पहुंचा सकता है ताकि बहुत जल बरस कर तुझे छिपा ले। पैंतीस क्या तू बिजली को आज्ञा दे सकता है कि वह जाए और तुझसे कहे, मैं उपस्थित हूँ। छत्तीस किसने अंत करण में बुद्धि उपजाए और मन में समझने की शक्ति किसने दी है। सैंतीस कौन बुद्धि से बादलों को गिन सकता है और कौन आकाश के कुप्पों को उंडेल सकता है। अड़तीस जब धूली जम जाती है और ढेले एक दूसरे से सट जाते हैं। उनतालीस क्या तू सिंहनी के लिए ऐर पकड़ सकता और जवान सिंहों का पेट भर सकता है। चालीस जब वे मांद में बैठे हों और आड़ में घात लगाए दबक कर बैठे हों। इकतालीस फिर जब कौवे के बच्चे परमेश्वर की दोहाई देते हुए निराहार उड़ते फिरते हैं, तब उनको आहार कौन देता है। अध्याय उनतालीस। एक क्या तू जानता है कि पहाड़ पर की जंगली बकरियां कब बच्चे देती हैं या जब हरिणियां ब्याती हैं, तब क्या तू देखता रहता है। दो क्या तू उनके महीने गिन सकता है? क्या तू उनके ब्याने का समय जानता है? तीन जब वे बैठकर अपने बच्चों को जनती और अपनी पीड़ा से छूट जाती हैं। चार उनके बच्चे हृष्टपुष्ट होकर मैदान में बढ़ जाते हैं, वे निकल जाते और फिर नहीं लौटते। पाँच किसने बनेले गदहे को स्वाधीन करके छोड़ दिया है? किसने उसके बंधन खोले हैं? छह उसका घर मैंने निर्जल देश को और उसका निवास लोनिया भूमि को ठहराया है। सात वह नगर के कोलाहल पर हंसता और हाँकने वाले की हाँक सुनता भी नहीं। आठ पहाड़ों पर जो कुछ मिलता है उसे वह चरता और सब भांति की हरियाली ढूंढता फिरता है। नौ क्या जंगली सांड तेरा काम प्रसन्नता से करेगा? क्या वह तेरी चरनी के पास रहेगा? दस क्या तू जंगली सांड को रस्से से बांधकर रेघारियों में चला सकता है? क्या वह नालों में तेरे पीछे पीछे हिंगा फेरेगा? ग्यारह क्या तू उसके बड़े बल के कारण उस पर भरोसा करेगा? या जो परिश्रम का काम तेरा हो, क्या तू उसे उस पर छोड़ेगा?
बारह क्या तू उसका विश्वास करेगा कि वह तेरा अनाज घर ले आए और तेरे खलिहान का अन्न इकट्ठा करे? तेरह फिर शुतुरमुर्गी अपने पंखों को आनंद से फुलाती है, परंतु क्या ये पंख और पर स्नेह को प्रकट करते हैं? चौदह क्योंकि वह तो अपने अंडे भूमि पर छोड़ देती और धूली में उन्हें गर्म करती है। पंद्रह और इसकी सुधि नहीं रखती कि वे पांव से कुचले जाएंगे या कोई वनपशु उनको कुचल डालेगा। सोलह वह अपने बच्चों से ऐसी कठोरता करती है कि मानो उसके नहीं है, यद्यपि उसका कष्ट अकार्थ होता है, तो भी वह निश्चिंत रहती है। सत्रह क्योंकि परमेश्वर ने उसको बुद्धिरहित बनाया और उसे समझने की शक्ति नहीं दी। अठारह जिस समय वह भागने के लिए अपने पंख फैलाती है, तब घोड़े और उसके सवार दोनों को कुछ नहीं समझती है। उन्नीस क्या तूने घोड़े को उसका बल दिया है? क्या तूने उसकी गर्दन में फहराती हुई अयाल जमाई है? बीस क्या उसको टिड्डी के समान उछलने की शक्ति तू देता है? उसके फुंकारने का शब्द डरावना होता है। इक्कीस वह तराई में टाप मारता है और अपने बल से हर्षित रहता है, वह हथियारबंदों का सामना करने को निकल पड़ता है। बाईस वह डर की बात पर हंसता और नहीं घबराता और तलवार से पीछे नहीं हटता। तेईस तरकश और चमकता हुआ सांग और भाला उस पर खड़खड़ाता है। चौबीस वह रिस और क्रोध के मारे भूमि को निगलता है, जब नरसिंगे का शब्द सुनाई देता है तब वह रुकता नहीं। पच्चीस जब जब नरसिंगा बजता तब तब वह हिन हिन करता है और लड़ाई और अफसरों की ललकार और जय जयकार को दूर से सूंघ लेता है। छब्बीस क्या तेरे समझाने से बाज उड़ता है और दक्षिण की ओर उड़ने को अपने पंख फैलाता है? सत्ताईस क्या उकाब तेरी आज्ञा से ऊपर चढ़ जाता है और ऊंचे स्थान पर अपना घोंसला बनाता है? अट्ठाईस वह चट्टान पर रहता और चट्टान की चोटी और दृढ़ स्थान पर बसेरा करता है। उनतीस वह अपनी आंखों से दूर तक देखता है, वहां से वह अपने ऐर को ताक लेता है। तीस उसके बच्चे भी लहू चूसते हैं और जहां घात किए हुए लोग होते वहां वह भी होता है। अध्याय चालीस। एक फिर यहोवा ने अय्यूब से यह भी कहा, दो क्या जो बकवास करता है वह सर्वशक्तिमान से झगड़ा करे? जो परमेश्वर से विवाद करता है वह इसका उत्तर दे। अय्यूब का उत्तर। तीन तब अय्यूब ने यहोवा को उत्तर दिया, चार देख, मैं तो तुच्छ हूँ, मैं तुझे क्या उत्तर दूँ? मैं अपनी अंगुली दांत तले दबाता हूँ। पाँच एक बार तो मैं कह चुका, परंतु और कुछ न कहूँगा, हाँ दो बार भी मैं कह चुका, परंतु अब कुछ और आगे न बढ़ूंगा। परमेश्वर का अय्यूब को उत्तर। छह तब यहोवा ने अय्यूब को आंधी में से यह उत्तर दिया, सात पुरुष के समान अपनी कमर बांध ले, मैं तुझसे प्रश्न करता हूँ और तू मुझे बता। आठ क्या तू मेरा न्याय भी व्यर्थ ठहराएगा? क्या तू आप निर्दोष ठहरने की मनसा से मुझको दोषी ठहराएगा?
नौ क्या तेरा बाहुबल परमेश्वर के तुल्य है? क्या तू उसकी सी बोली से गरज सकता है? दस अब अपने को महिमा और प्रताप से संवार और ऐश्वर्य और तेज के वस्त्र पहन ले। ग्यारह अपने अति क्रोध की बाढ़ को बहा दे और एक एक घमंडी को देखते ही उसे नीचा कर। बारह हर एक घमंडी को देखकर झुका दे और दुष्ट लोगों को जहां खड़े हों वहां से गिरा दे। तेरह उनको एक संग मिट्टी में मिला दे और उस गुप्त स्थान में उनके मुंह बांध दे। चौदह तब मैं भी तेरे विषय में मान लूंगा कि तेरा ही दाहिना हाथ तेरा उद्धार कर सकता है। पंद्रह उस जलगज को देख जिसको मैंने तेरे साथ बनाया है, वह बैल के समान घास खाता है। सोलह देख उसकी कटी में बल है और उसके पेट के पट्टों में उसकी सामर्थ्य रहती है। सत्रह वह अपनी पूंछ को देवदार के समान हिलाता है, उसकी जांघों की नसें एक दूसरे से मिली हुई हैं। अठारह उसकी हड्डियां मानो पीतल की नलियां हैं, उसकी पसलियां मानो लोहे के बेंडे हैं। उन्नीस वह परमेश्वर का मुख्य कार्य है, जो उसका सिरजनहार हो उसके निकट तलवार लेकर आए। बीस निश्चय पहाड़ों पर उसका चारा मिलता है, जहां और सब वनपशु कलोल करते हैं। इक्कीस वह कमल के पौधों के नीचे रहता और नरकटों की आड़ में और कीच पर लेटा करता है। बाईस कमल के पौधे उस पर छाया करते हैं, वह नाले के बेत के वृक्षों से घिरा रहता है। तेईस चाहे नदी की बाढ़ भी हो तो भी वह न घबराएगा, चाहे यर्दन भी बढ़कर उसके मुंह तक आए परंतु वह निर्भय रहेगा। चौबीस जब वह चौकस हो तब क्या कोई उसको पकड़ सकेगा या फंदे लगाकर उसको नाथ सकेगा। अध्याय इकतालीस। एक फिर क्या तू लिव्यातान अथवा मगर को बंसी के द्वारा खींच सकता है या डोरी से उसकी जीभ दबा सकता है? दो क्या तू उसकी नाक में नकेल लगा सकता या उसका जबड़ा कील से बे सकता है? तीन क्या वह तुझसे बहुत गिड़गिड़ाएगा? क्या वह तुझसे मीठी बातें बोलेगा? चार क्या वह तुझसे वाचा बांधेगा कि वह सदा तेरा दास रहे? पांच क्या तू उससे ऐसे खेलेगा जैसे चिड़िया से, या अपनी लड़कियों का जी बहलाने को उसे बांध रखेगा? छह क्या मछुओं के दल उसे बिकाऊ माल समझेंगे? क्या वह उसे व्यापारियों में बांट देंगे? सात क्या तू उसका चमड़ा भाले से या उसका सिर मछुए के त्रिशूलों से बे सकता है? आठ तू उस पर अपना हाथ ही रखे तो लड़ाई को कभी न भूलेगा और भविष्य में कभी ऐसा न करेगा। नौ देख, उसे पकड़ने की आशा निष्फल रहती है, उसके देखने ही से मन कच्चा पड़ जाता है। दस कोई ऐसा साहसी नहीं जो उसको भड़काए। फिर ऐसा कौन है जो मेरे सामने ठहर सके? ग्यारह किसने मुझे पहले दिया है जिसका बदला मुझे देना पड़े? देख, जो कुछ सारी धरती पर है सो मेरा है। बारह मैं उसके अंगों के विषय और उसके बड़े बल और उसकी बनावट की शोभा के विषय चुप न रहूंगा।
तेरह उसके ऊपर के पहरावे को कौन उतार सकता है? उसके दांतों की दोनों पांतियों के अर्थात जबड़ों के बीच कौन आएगा? चौदह उसके मुख के दोनों किवाड़ कौन खोल सकता है? उसके दांत चारों ओर से डरावने हैं। पंद्रह उसके छिलकों की रेखाएँ घमंड का कारण हैं, वे मानो मुहरबंद किए हुए हैं। सोलह वे एक दूसरे से ऐसे जुड़े हुए हैं कि उनमें वायु भी नहीं घुस सकती। सत्रह वे आपस में मिले हुए और ऐसे सटे हुए हैं कि अलग अलग नहीं हो सकते। अठारह फिर उसके छींकने से उजियाला चमक उठता है और उसकी आंखें भोर की पलकों के समान हैं। उन्नीस उसके मुंह से जलते हुए पलीते निकलते हैं और आग की चिनगारियां छूटती हैं। बीस उसके नथुनों से ऐसा धुआं निकलता है जैसा खौलती हुई हाड़ी और जलते हुए नरकटों से। इक्कीस उसकी सांस से कोयले सुलगते और उसके मुंह से आग की लौ निकलती है। बाईस उसकी गर्दन में सामर्थ्य बनी रहती है और उसके सामने डर नाचता रहता है। तेईस उसके मांस पर मांस चढ़ा हुआ है और ऐसा आपस में सटा हुआ है जो हिल नहीं सकता। चौबीस उसका हृदय पत्थर सा दृढ़ है, वरन चक्की के निचले पाट के समान दृढ़ है। पच्चीस जब वह उठने लगता है तब सामर्थी भी डर जाते हैं और डर के मारे उनकी सुध बुध लोप हो जाती है। छब्बीस यदि कोई उस पर तलवार चलाए तो उससे कुछ न बन पड़ेगा, और न भाले और न बर्छी और न तीर से। सत्ताईस वह लोहे को पुआल सा और पीतल को सड़ी लकड़ी सा जानता है। अट्ठाईस वह तीर से भगाया नहीं जाता, गोफन के पत्थर उसके लिए भूसे से ठहरते हैं। उनतीस लाठियां भी भूसे के समान गिनी जाती हैं, वह बर्छी के चलने पर हंसता है। तीस उसके निचले भाग पैने ठीकरे के समान है, कीच पर मानो वह हेंगा फेरता है। इकतीस वह गहरे जल को हंडे के समान मथता है, उसके कारण नील नदी मरहम की हाड़ी के समान होती है। बत्तीस वह अपने पीछे चमकीली लीक छोड़ता जाता है, गहरा जल मानो श्वेत दिखाई देने लगता है। तैंतीस धरती पर उसके तुल्य और कोई नहीं है जो ऐसा निर्भय बनाया गया है। चौंतीस जो कुछ ऊंचा है उसे वह ताकता ही रहता है, वह सब घमंडियों के ऊपर राजा है। अध्याय बयालीस। अय्यूब का परमेश्वर को उत्तर। एक तब अय्यूब ने यहोवा को उत्तर दिया, दो मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती। तीन तूने पूछा, तू कौन है जो ज्ञानरहित होकर युक्ति पर पर्दा डालता है? परंतु मैंने तो जो नहीं समझता था वही कहा, अर्थात जो बातें मेरे लिए अधिक कठिन और मेरी समझ से बाहर थीं जिनको मैं जानता भी नहीं था। चार तूने कहा, मैं निवेदन करता हूँ, सुन, मैं कुछ कहूँगा, मैं तुझसे प्रश्न करता हूँ, तू मुझे बता। पांच मैंने कानों से तेरा समाचार सुना था, परंतु अब मेरी आंखें तुझे देखती हैं। छह इसलिए मुझे अपने ऊपर घृणा आती है और मैं धूल और राख में पश्चाताप करता हूँ।
घोर परीक्षा से अय्यूब की मुक्ति। सात ऐसा हुआ कि जब यहोवा ये बातें अय्यूब से कह चुका, तब उसने तेमानी एलीपज से कहा, मेरा क्रोध तेरे और तेरे दोनों मित्रों पर भड़का है, क्योंकि जैसी ठीक बात मेरे दास अय्यूब ने मेरे विषय कही है, वैसी तुम लोगों ने नहीं कही। आठ इसलिए अब तुम सात बैल और सात मेरे छांट कर मेरे दास अय्यूब के पास जाकर अपने निमित्त होमबलि चढ़ाओ, तब मेरा दास अय्यूब तुम्हारे लिए प्रार्थना करेगा, क्योंकि उसी की प्रार्थना मैं ग्रहण करूंगा, और नहीं तो मैं तुमसे तुम्हारी मूर्खता के योग्य बर्ताव करूंगा, क्योंकि तुम लोगों ने मेरे विषय मेरे दास अय्यूब की सी ठीक बात नहीं कही। नौ यह सुन तेमानी एलीपज, शूही बिल्दद और नामाती सोपर ने जाकर यहोवा की आज्ञा के अनुसार किया, और यहोवा ने अय्यूब की प्रार्थना ग्रहण की। दस जब अय्यूब ने अपने मित्रों के लिए प्रार्थना की, तब यहोवा ने उसका सारा दुख दूर किया, और जितना अय्यूब के पास पहले था, उसका दुगना यहोवा ने उसे दे दिया। ग्यारह तब उसके सब भाई और सब बहनें और जितने पहले उसको जानते पहचानते थे, उन सबों ने आकर उसके यहाँ उसके संग भोजन किया, और जितनी विपत्ति यहोवा ने उस पर डाली थी, उस सब के विषय उन्होंने विलाप किया, और उसे शांति दी, और उसे एक एक सिक्का और सोने की एक एक बाली दी। बारह यहोवा ने अय्यूब के बाद के दिनों में उसके पहले के दिनों से अधिक आशीष दी, और उसके चौदह हजार भेड़ बकरियां, छह हजार ऊँट, हजार जोड़ी बैल और हजार गधियां हो गईं। तेरह उसके सात बेटे और तीन बेटियां भी उत्पन्न हुईं। चौदह इनमें से उसने जेठी बेटी का नाम यमीमा, दूसरी का कसिया और तीसरी का केरेनहप्पूक रखा। पंद्रह उस सारे देश में ऐसी स्त्रियां कहीं न थीं जो अय्यूब की बेटियों के समान सुंदर हों, और उनके पिता ने उनको उनके भाइयों के संग ही संपत्ति दी। सोलह इसके बाद अय्यूब 140 वर्ष जीवित रहा और चार पीढ़ी तक अपना वंश देखने पाया। सत्रह अंत में अय्यूब वृद्धावस्था में दीर्घायु होकर मर गया।